Good morning to all of you. Good evening, sorry. Good evening, good evening. Good evening to all of you. Good evening. Myself Dr Brij Bhan. आज हम लोग बात करेंगे स्पीसीज इंटरेक्शंस के दूसरे पार्ट के बारे में। दूसरे पार्ट के बारे में पहले सेक्शन में हम लोगों ने बात किया था, पिछले पहले वाले सेक्शन में हम लोग आपसे बात किए थे पॉजिटिव इंटरेक्शंस के बारे में, ठीक ना। पॉजिटिव इंटरेक्शंस के बारे में बात किया था और आज हम लोग बात करेंगे निगेटिव इंटरेक्शंस क्या होता है, कैसे ये क्या क्या इसके एग्जाम्पल्स हैं, निगेटिव इंटरेक्शंस के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आते रहते हैं, मैं एक एक करके आपसे चर्चा करूंगा, ठीक है। तो आप देखेंगे कि निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब क्या होता है, what is the negative interactions. हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे कि निगेटिव का मतलब हार्मफुल इफेक्ट, कहीं किसी न किसी रूप पे ये क्या करता हो, नुकसान पहुंचाता हो, ठीक है। तो इस तरह से देखेंगे, पिछले लेक्चर पे हम लोगों ने बात किया था पॉजिटिव इंटरेक्शन में सिम्बायोसिस क्या होता है, म्यूचुअलिज्म क्या होता है, ऑब्लिगेट म्यूचुअलिज्म क्या होता है, फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म के बारे में चर्चा किए थे, ठीक ना। तो इस तरह से आप देखेंगे, वॉइस कहाँ से आ रही है, वॉइस धीमा करिए। चलिए देखिए आप लोग, तो हम लोगों ने चर्चा किया था ऑब्लिगेट सिम्बायोसिस के बारे में, म्यूचुअलिज्म के बारे में, फैकल्टेटिव म्यूचुअलिज्म का, और बहुत सारा एग्जाम्पल हमने आपको दिया था कॉमनसेलिज्म का। तो अगर आप देखिए जो भी एग्जाम अगर आप देते हैं, चाहे CSIR का हो, CSIR का प्रीवियस ईयर का पेपर उठा के देखिए, कई बार कॉमनसेलिज्म, म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल देके पूछा, कई बार डिफिनेशंस को पूछा हुआ है। Good evening to all of you, good evening Deep ji, good evening Rajni ji, good evening Ranjana ji, good evening Jyoti ji, good evening, good evening to all of you. जो आज का लेक्चर है इसमें हम बात करेंगे निगेटिव इंटरेक्शंस के बारे में, जो पीछे मैंने आपसे बात किया था। तो अगर आपने पिछला वीडियो पार्ट वन नहीं देखा है तो ज़रूर हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिए, ताकि फर्दर आपको नोटिफिकेशंस मिलता रहे। और आप उस लेक्चर को ज़रूर देखें, क्योंकि उसको देखने के बाद ही पार्ट टू आपको समझ में आएगा, ठीक ना। तो इसलिए आप क्या है कि पार्ट वन को, पार्ट वन पार्ट को जरूर देखें। यहाँ स्लैश लगाइए यार, बीच में इसमें हिलाए ना करिए। देखिए आप लोग, समझ में आ रहा है आप लोग? तो आप देखेंगे इस तरह से हम लोग बात करेंगे आज सेकेंड पार्ट के बारे में, ठीक है। मैंने आपसे बात की थी, देखिए स्पीसीज इंटरेक्शंस में टाइप्स ऑफ इंटरेक्शंस की मैंने बात की थी आपसे। पॉजिटिव इंटरेक्शंस क्या होता है मैंने आपको बताया था पिछले लेक्चर में, आपको चर्चा की थी ना। जब ये प्लस प्लस का रिलेशन हो तो ये म्यूचुअलिज्म है, और जब ये कंपलसरी रिलेशन हो, कंपलसरी रिलेशन हो, और ये क्या होता है, नो कंपलसरी।
नो कंपलसरी रिलेशन होता है, ठीक ना। तो आप देखेंगे इस तरह से कि मैंने आपसे बात की थी म्यूचुअलिज्म कॉमनसेलिज्म का मैंने बताया था, एक को फायदा होता है दूसरे को कोई फायदा नुकसान नहीं होता है। कॉमनसेलिज्म जहां मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, क्या दिया था, ईपीफाइट्स के बारे में बात की थी, ईपीफाइट्स के बारे में बात की थी, ठीक ना। इस तरह देखें कंपलसरी मैंने ऑब्लिगेट का मैंने आपको बताया था, लाइकेन की चर्चा की थी, बहुत सारे एग्जाम्पल बताया था, फैकल्टेटिव बताया था आपको, प्रोटो कोऑपरेशन भी इसे कहते हैं, इसका दूसरा नाम मैंने आपको बताया था सी एनीमोन, सी एनीमोन, सी एनीमोन और हर्मिट क्रैब की कहानी बताई थी, हर्मिट क्रैब, हर्मिट क्रैब के बारे में बताई थी। तो हमने पिछले लेक्चर पे इनके बारे में हम लोगों ने चर्चा कर लिया था कि पॉजिटिव इंटरेक्शंस के अंदर क्या होता है, म्यूचुअलिज्म और कॉमेंसलिज्म। म्यूचुअलिज्म में क्या होता है, दोनों पार्टनर को बेनिफिट होती है, दोनों पार्टनर को। Good evening to all of you, good evening. तो हमने देखा कि पॉजिटिव इंटरेक्शन का मतलब ही होता है, पॉजिटिव का मतलब टर्म जहां भी लगता है वहां मतलब बेनिफिट, वहां का मतलब बेनिफिट हो रहा है। अब पॉजिटिव इंटरेक्शन में दो पार्ट है, म्यूचुअलिज्म और कॉमेंसलिज्म। म्यूचुअलिज्म में हमने बताया कि दोनों पार्टनर को बेनिफिट होती है, जैसे मैंने कहा लाइकेन, जहाँ पे देखते हैं एल्गी और फंजाई दो पार्टनर होते हैं। एल्गी क्या करता है, फोटोसिंथेसिस भोजन बना के देता रहता है, और फंजाई इसको क्या देता रहता है, रिप्रोडक्टिव पार्ट बनाता है, उसके बॉडी स्ट्रक्चर्स को बनाता रहता है, ठीक ना। और वहीं देखते हैं फैकल्टेटिव का मतलब क्या बताया था मैंने आपसे, बोला था ऑब्लिगेट का मतलब ये होता है कि जहाँ पे क्या रिलेशनशिप ऐसा हो कि बिना उसके रह नहीं सकता, कंपल्सरी कंपलसरी रिलेशन है जहाँ दोनों पार्टनर का रहना जरूरी है। जैसे एग्जाम्पल में लाइकेन में एल्गी और फंजाई। फैकल्टेटिव का मतलब जब नीड हो तो एक दूसरे से कोऑपरेट करें और दोनों की हेल्प करें, दोनों एक दूसरे को बेनिफिट पहुंचाएं, और जरूरत नहीं हो तो दोनों से अलग रह करके भी सर्वाइव कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था सी एनिमोन्स के बारे में बताया था, सी एनिमोन्स और हर्मिट क्रैब की कहानी बताई थी, जैसा बताया था ना सी एनिमोन और हर्मिट क्रैब के बारे में बताया था। अगर आप देखें तो मैंने आपसे चर्चा की थी सी एनिमोन्स और हर्मिट क्रैब के बारे में बताई थी, सी एनिमोन्स और हर्मिट क्रैब के बारे में, ठीक है। आपने इस तरह से देखा कि देखो आप लोग, तो देखा आपने इस तरह से प्रोटो कोऑपरेशन है जिसमें आपने हमने सी एनिमल और हर्मिट क्रैब की बात की थी। आज हम लोग बात करेंगे दूसरे पार्ट की, निगेटिव इंटरेक्शंस क्या होता है, निगेटिव इंटरेक्शंस क्या होता है इसके बारे में चर्चा करेंगे। इस पार्ट को लेकर के पहले वाले सेक्शन में हमने पॉजिटिव इंटरेक्शंस की बात की थी, बहुत सारे एग्जाम्पल आपको बताए थे, इसके बारे में चर्चा की थी। आज का लेक्चर से हमने बताया था ना, पिछले लेक्चर पे हमने बताया था आपसे ऑब्लिगेट में किसका एग्जाम्पल दिया था, लाइकेन का दिया था। ये देखिए लाइकेन, एल्गी क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है, फंजाई क्या करता है, बॉडी पार्ट बनाता है। दूसरा फैकल्टेटिव का मैंने बताया था, सी एनिमोन का रिलेशन हर्मिट क्रैब से बताया था। सी एनिमोन क्या करता है, हर्मिट क्रैब के बॉडी पे ग्रो कर जाता है, हर्मिट क्रैब को उसके प्रेडेटर से बचाता रहता है। और सी एनिमोन को क्या करता है, डिस्पर्सल मिलता है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक मूव करता रहता है। ये भी हमने आपसे चर्चा कर ली थी। कॉमनसेलिज्म की बात की थी, जहां पे क्या होता है, एक आपका प्लस होता है, दूसरा क्या होता है, जीरो होता है। एपीफाइट्स की हमने बात की थी, देखिए हमने आपसे बात की थी, चर्चा की थी। ऑब्लिगेट के एग्जाम्पल्स की चर्चा की थी। लाइकेन आपको बताया था, याद रखने के लिए लाइकेन्स, फिग ट्री का एग्जाम्पल बताया था, लाइकेन्स का बताया था। देखिए ये फिग ट्री का केस बताया था, ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है जो हम लोग आपसे चर्चा की थी। पॉलिनेशन का एग्जाम्पल बताया था, देखिए लाइकेन का स्ट्रक्चर बताया था। फिर आपको बताया था ऑब्लिगेट का example coral reef, mycorrhiza, myrmecophily, zoochlorella, इसके बारे में बताया था, जो कि मैंने कहा था हाइड्रा, और यहाँ पे क्या रहता है, इंडोजोइक फॉर्म में रहता है, इंडोजोइक एल्गा इसे कहा जाता है, एल्गी इंडोजोइक एल्गी के रूप में रहता है। ये एल्गी में क्वेश्चन आता रहता है कि जूक्लोरेला क्या होता है, हाइड्रा के बॉडी में रहता है, इंडोजोइक एल्गा के रूप में रहता है, ठीक ना। Good evening to all of you, good evening Vibha ji, good evening to all of you, good evening. जो लोग पिछला लेक्चर्स नहीं देखे हैं उसको जरूर देखें, तभी आपको चीजें क्लियर दिखेंगी, ठीक है। अभी हम लोग चर्चा करते हैं, इस तरह से आप देखोगे कि हम लोगों ने इन सब के बारे में चर्चा, ये सब एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछ लेता है। मैंने आपको बताया था कोरल रीफ के बारे में बताया था, ये सब मैं आपसे चर्चा कर चुका हूँ। देखिए ये भी बताया था। फैकल्टेटिव का एग्जाम्पल मैंने बताया था, क्लोन फिश का एग्जाम्पल याद कर लीजिएगा, बी एन वास फ्लावर का बताया था, राइजोबियम का एग्जाम्पल बताया था। ये सारे एग्जाम्पल आपके किसके हैं, इस सिलेंट्रेट सी एनिमोन का, ये सब फैकल्टेटिव का है। ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, यही आपके एग्जाम में लगातार आता रहता है। देखिए क्वेश्चन जो एग्जाम का है ना, वो एग्जाम का क्वेश्चन ये है कि आपको रिमेंबर होना चाहिए कौन ऑब्लिगेट म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है और कौन क्या है फैकल्टेटिव का। और आप एग्जाम में जाते हो तो यही चीज भूल जाते हो। राइजोबियम पूछ लिया, पॉजिटिव इंटरेक्शन शो करता है कि नेगेटिव, तो बोला पॉजिटिव इंटरेक्शन शो करता है। राइजोबियम क्या है, सिम्बिया ऑब्लिगेट म्यूचुअलिज्म का एग्जाम्पल है कि सिम फैकल्टेटिव का। ये पॉइंट याद रख लेना, जैसे मैंने कहा ये देखो राइजोबियम का केस, यहाँ देखो ये किसका है, फैकल्टेटिव का है। यही क्वेश्चन सबसे ज्यादा आ जाता है, लोग कंफ्यूज जाते हैं, उनको लगता है कि लेग्यूमिनस रूट के अंदर क्या है, ये नाइट्रोजन को फिक्स करता है और ये कंपलसरी है। ये क्या है, फैकल्टेटिव रिलेशंस को रखता है, ठीक ना। ये सब मैं आपको बता चुका हूँ। जो क्लोन फिश का बताया था, राइजोबियम का केस बताया था मैंने आपको बताया था। ये देखिए सी एनिमोन हर्मिट क्रैब का केस बताया था। फिर कॉमन सेलिज्म का एग्जाम्पल बताया था, रिमोरा फिश। रिमोरा एक सासर फिश जो आपकी होती है, और ये कहाँ होती है, सार्क के बॉडी में जुड़ी होती है। एपीफाइट्स का बताया था आपको, आर्किड का एग्जाम्पल बताया था, आर्किड के बारे में बताया था। इसके बाद हमने बताया था लाइनास का एग्जाम्पल दिया था, बैरनकल्स का बताया था। कल किसी ने पूछा था बैरनकल्स क्या है, तो बैरनकल्स क्या है, ये आर्थ्रोपोड्स है, आर्थ्रोपोड्स है। कल किसी ने पूछा था, मैसेज किया था लास्ट में, मैं इसको ध्यान नहीं दिया था, मैसेज को देखा था, तो आप जान लीजिए क्या है, आर्थ्रोपोड्स है जो वेल के बॉडी पे ग्रो करता है और क्या करता है, शेल्टर पाता वहां पे है और अपने फूड को प्राप्त करता रहता है। लेकिन वेल को इससे कोई फायदा नहीं होता है, इस वजह से क्या है, ये रिलेशनशिप भी क्या है, कॉमन सेलिज्म है। हमने इसके बारे में भी चर्चा की थी। ये देखो आर्किड का एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था, आर्किड का। फिर हमने आपको बताया था कुछ एनिमल क्या होता है, दूसरे के बरों में, दूसरे के बरों में रहने लगते हैं और उसके साथ रहते हैं, उसको कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाते हैं, अपने को बेनिफिट पाते हैं, और जो बरों को बनाया है उसको ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है। ऐसा रिलेशनशिप भी आपके एग्जाम में आ जाएगा, जो मैं बताया था ना, ये याद रखिएगा। ये सब मैंने पिछले लेक्चर पे आपसे चर्चा कर लिया था। देखो ये सार्स का बताया था ना, ये देखो बताया था सॉसर, सॉसर फिश के बारे में बताया था, रिमोरा फिश के, और ये सार्क के बॉडी में चिपक जाता है और उसके साथ साथ जाता है। ये भी एग्जाम्पल मैं आपको बताया था। ये देखिए आपको बताया था, देखिए बैरनकिल्स के बारे में बताया था, जो वेल की बॉडी पे ग्रो करता है, वेल की बॉडी पे ग्रो करता है, शेल्टर पाता है, फूड पाता है, लेकिन वेल को इससे कोई फायदा नहीं होता है। तो ये भी रिलेशन मैंने आपको बताया था। आज हम लोग बात करेंगे निगेटिव इंटरेक्शंस की। आज हम लोग बात करेंगे निगेटिव इंटरेक्शंस क्या होता है, ठीक ना। देखिए निगेटिव इंटरेक्शन में बताया था कि निगेटिव इंटरेक्शन में एक पॉइंट और याद रखिएगा, यहाँ पे एक होता है कंपटीशन, एक क्या होता है, कंपटीशन। कंपटीशन भी होता है, यानी एक हो गया, दूसरा कंपटीशन हो गया, तीसरा हो गया आपका प्रेडेशन, चौथा हो गया पैरासाइटिज्म। ठीक है। निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब क्या होता है, पहले बताया निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब होता है, निगेटिव मीन्स ही होता है हार्मफुल इफेक्ट। देखो इसको ऐसे देखो आप, देखो आपको दिख रहा होगा अब ये क्या है, पैरासिटिज्म, जो आपको दिखाई नहीं दे रहा उसके बारे में बता रहा हूँ, ये क्या है, पैरासिटिज्म। देखो ये क्या हो गया, कंपटीशन। कंपटीशन में क्या होता है, माइनस माइनस रिलेशन होता है, माइनस माइनस दोनों होता है, दोनों क्या होता है, माइनस माइनस होता है, एक कंपटीशन। इस तरह से आप देखोगे अगर निगेटिव का मतलब क्या होता है, हार्मफुल इफेक्ट। निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब होता है इंटरेक्शन। देखो निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब क्या होता है, harmful effect either one, one species or both, both member. मतलब कि नुकसान होगा। निगेटिव शब्द का मतलब ही होता क्या है ना, हार्मफुल इफेक्ट। चाहे दो मेंबर के बीच में क्या हो रहा है, निगेटिव इंटरेक्शन हो रहा है, निगेटिव इंटरेक्शन दो लोगों के बीच में हो रहा है, तो या तो एक को नुकसान हो या दोनों को नुकसान हो। यदि एक को नुकसान हो रहा है, एक को कोई फायदा नुकसान नहीं, फायदा नुकसान नहीं हो रहा है, एमेंसलिज्म। या दोनों को नुकसान हो रहा है, कंपटीशन का रूप में है, दोनों लड़ाई कर दिया, दो टाइगर को लड़ाई करा दो, फिर देखो दोनों को चोट आएगी, दोनों घायल हो जाएँगे, ये निगेटिव, ये क्या है, कंपटीशन का एग्जाम्पल हो गया। एक प्रेडेशन में क्या होता है, एक को फायदा होता है, एक को नुकसान होता है। इसका मतलब निगेटिव इंटरेक्शंस के अंदर नुकसान तो होना है, चाहे एक मेंबर को हो चाहे दोनों मेंबर को हो। तो आपको ये बात समझ में आ गई। निगेटिव इंटरेक्शन कितने तरीके से हो सकता है, एमेंसलिज्म हो सकता है, कंपटीशन हो सकता है, प्रेडेशन हो सकता है, पैरासिटिज्म हो सकता है। ठीक है, एक एक करके हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आता है एक, आपको देखो एमेंसलिज्म है, एमेंसलिज्म। यहाँ एमेंसलिज्म में आप देखोगे, एमेंसलिज्म की बात करें हम लोग तो एमेंसलिज्म में आप देखोगे कि यहाँ पे एक को नुकसान हो रहा है, एक को नुकसान हो रहा है और दूसरे क्या हो रहा है, कोई फायदा नुकसान नहीं हो रहा है, कोई फायदा नुकसान नहीं रहा, दूसरा क्या हो रहा है, जीरो हो रहा है। एमेंसलिज्म में दो पार्टनर के बीच में एक को नुकसान हो रहा है, दूसरे को ना फायदा आ रहा है ना नुकसान हो रहा है। ऐसा कहाँ नेचर मिलता है, जिसे कहते हैं allelopathic interaction. Good evening, good evening Shikha ji, good evening Ajit ji, good evening to all of you. सभी का मोस्ट welcome हमारे यूट्यूब चैनल पे है। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर किया करिए, ताकि फर्दर नोटिफिकेशंस आपको मिलता रहे, और अपने साथ जो भी पढ़ने वाले उनको जरूर ये वीडियो शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों को आने वाले एग्जाम में से फ़ायदा हो आप लोग को, ठीक ना। तो जरूर शेयर करें। अभी देखेंगे आप लोग एलोपैथिक मतलब एमेंसलिज्म का मतलब हो गया है कि एक पार्टनर को बेनिफिट होगा, नुकसान होगा, दूसरे को ना फायदा हो ना नुकसान। ऐसा कहाँ नेचर में दिखता है? कभी-कभी आपने देखा कुछ प्लांट केमिकल सिक्रेट करते हैं, कुछ प्लांट केमिकल सिक्रेट करते हैं, और वो केमिकल क्या होता है, उस केमिकल सिक्रेट करने से उनको कोई फायदा नहीं होता है, लेकिन दूसरे वाले को नुकसान हो जाता है।
इसे कहते हैं allelopathic interaction. Good evening Amina ji, good evening. देखिए तो एलोपैथिक इंटरेक्शन का मतलब क्या होता है, कभी-कभी कुछ केमिकल क्या करते हैं, जैसे मैंने कहा कि एक प्लांट है, ये प्लांट देखो, ये प्लांट है, ये प्लांट क्या है, ये प्लांट है, ये प्लांट है, इसने क्या किया, केमिकल सिक्रेट किया, केमिकल, और ये केमिकल क्या हुआ, ग्रोथ इनहिबिट कर दिया, इनहिबिट कर दिया अदर प्लांट, किसी अदर प्लांट का इसने क्या किया, ग्रोथ को इनहिबिट कर दिया, और इसको कोई बेनिफिट नहीं हो रहा है, जिसने केमिकल को सिक्रेट किया उसको कोई फायदा नहीं हो रहा है कि दूसरे को हार्म हो जाए तो मुझे फायदा हो जाए, ऐसा रिलेशन कहलाता है एमेंसलिज्म, एलिलोपैथिक इंटरेक्शन। इसका एग्जाम्पल क्या होता है, पार्थेनियम का नाम सुना होगा, कई बार एग्जाम में आया है, पार्थेनियम वीड का नाम सुना है, पार्थेनियम वीड का नाम सुना होगा। इसके बारे में हम बात करेंगे। पार्थेनियम वीड क्या है, एलोपैथिक इंटरेक्शन शो करता है। इसका मतलब ये बात आपको समझ में आ गई कि निगेटिव इंटरेक्शंस का मतलब कि किसी न किसी को नुकसान होना है, दो पार्टनर हैं, या तो एक को नुकसान होगा या दोनों को नुकसान होगा। जहां दोनों को नुकसान हो वहां कंपटीशन है। यहाँ जैसे देखो, यहाँ दोनों को नुकसान हो रहा है, कंपटीशन होगा, दो लोगों के बीच में लड़ाई हो जाए, जैसे मैंने कहा टाइगर टाइगर के बीच में, डियर डियर के बीच में, डॉग डॉग के बीच में, दो ह्यूमन के बीच में लड़ाई हो जाए, तो ये कह सकते हैं कि एक को चोट लगेगी एक को नहीं लगेगी, दोनों को चोट लग सकती है। जहां कंपटीशन होता है वहां दोनों को नुकसान होता है, और जब एक को नुकसान हो या दोनों को नुकसान हो, नुकसान हो रहा है, हार्मफुल इफेक्ट हो रहा है, उसे कहेंगे नि-, उसे कहेंगे निगेटिव इंटरेक्शन। उसे क्या कहेंगे, निगेटिव इंटरेक्शंस। उसे क्या कहेंगे, निगेटिव इंटरेक्शंस। तो आपको ये भी समझ में आ गया है कि जब दोनों को नुकसान हो तो उसे क्या कहेंगे, कंपटीटर, कंपटीशन। यानी जब दोनों को नुकसान हो तो उसे क्या कहेंगे, कंपटीशन। ये क्या है, कंपटीशन। कंपटीशन में देखो दोनों पार्टनर को, पहले वाले पार्टनर को और दूसरे पार्टनर को, दोनों को नुकसान हो रहा है। तो आगे हम लोग कंपटीशन की बात करेंगे डिटेल में। फिर तीसरा मैं आपको बता रहा हूं कि यहाँ पे देखिए क्या है, प्रीडेशन। प्रीडेशन में देखो क्या हो रहा है, प्रीडेशन है। ये तीसरा क्या है, प्रीडेशन। प्रीडेशन में क्या होता है, एक प्रे होता है, दूसरा क्या होता है, प्रीडेटर होता है। एक प्रे होता है, दूसरा प्रीडेटर। देखो ये क्या लिखा हुआ है, डियर ये है, ये डियर है, और ये क्या है, टाइगर है। डियर और टाइगर के बीच में अगर लड़ाई होगी तो नुकसान किसको होगा, आपको पता अच्छी तरीके से, प्रे को नुकसान होगा और प्रीडेटर को क्या होगा, बेनिफिट होगा। तो देखो प्रे को क्या हो रहा है, प्रे के साथ में क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, प्रीडेटर के साथ क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है।
प्रीडेटर के साथ क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है। ये भी बात आपको समझ में आ गई होगी। कंपटीशन में दोनों माइनस, देखो आपके एग्जाम में डायरेक्ट यही आ जाता है सिंबल वाला, वो क्वेश्चन तो आप सही कर लोगे, इस स्लाइड को देख करके ही सही कर लोगे अगर रिमेंबर कर लिया तो। लेकिन हमको क्या करना है ना, सारे एग्जाम्पल को रिमेंबर करना है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे पॉजिटिव इंटरेक्शन में आपको एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, तो इसी तरह आप निगेटिव इंटरेक्शन में एमेंसलिज्म में माइनस जीरो, इसका एग्जाम्पल क्या है, पार्थेनियम एलोपैथिक इंटरेक्शन। आगे मैं डिटेल में चर्चा करता हूं। ऐसे प्रीडेशंस में क्या होता है, एक प्रे होता है, दूसरा प्रीडेटर होता है। प्रीडेटर को क्या होता है, हमेशा बेनिफिट होती है, और प्रे को क्या होता है, हमेशा नुकसान होता है। ये माइनस होता है और ये क्या होता है, ये प्लस होता है, ये हमेशा बेनिफिट होता है। तीसरा होता है पैरासिटिज्म। तीसरा देखो क्या लिखा है, पैरासिटिज्म। एक बार देखो आप लोग क्या है, पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म को देखो, यहाँ पे देखो आप लोग पैरासिटिज्म। तो पैरासिटिज्म में आप देखेंगे एक क्या होता है, एक पैरासाइट होता है, दूसरा क्या होता है, होस्ट होता है। पैरासाइट को हमेशा क्या होता है, बेनिफिट होती है, और होस्ट को क्या होता है, हमेशा नुकसान होता रहता है। तो आप देखोगे पैरासाइट क्या होता है, प्लस होता है, और होस्ट क्या होता है, माइनस होता है। जैसे देखो कोई भी पैरासाइट होता है, पक्सीनिया है, अपने होस्ट पर अटैक करता है। जैसे कोई भी होता है, एल्विगो कैंडिडा का नाम सुना, एल्विगो का नाम सुना होगा, ये क्या है, फंगस है, जो किस पे अटैक करता है, एल्विगो किस पे अटैक करता है, वो अटैक किस पे करता है आपको पता है ना, किस फैमिली के मेंबर पे करता है, ब्रासिकेसी फैमिली के मेंबर पे अटैक करता रहता है, मस्टर्ड प्लांट पे अटैक करता रहता है। तो आप देखोगे कि उसको फायदा होगा, एक को नुकसान होगा। तो पैरासाइट को हमेशा बेनिफिट होगा और होस्ट को क्या होगा, नुकसान होगा। इस तरह से आप देख रहे हो कि आपको सिंबल समझ में होपफुली आ गया होगा। सिंबल वाला क्वेश्चन तो यूं आपका सॉल्व हो जाएगा, इस स्लाइड को देख करके ही सिंबल वाला क्वेश्चन आपको सही निकल जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं आगे, अब हम लोग आगे बात करेंगे कि एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल क्या होता है, प्रेडेशन के और कौन से एग्जाम्पल होते हैं, प्रेडेशन कितने तरीके का होता है, पैरासिटिज्म कितने तरीके का होता है, और हम कंपटीशन को देखेंगे, एक्सप्लॉयटेशन कंपटीशन क्या होता है, ठीक ना, सब अलग-अलग तरह का इंटरफेरेंस कंपटीशंस क्या होता है, एक्सप्लॉयटेशन कंपटीशंस क्या होता है, हम एक एक करके आप चर्चा करेंगे। तो पहली बात आप सबको समझ में ये बात आ गई होगी, एमेंसलिज्म में क्या होता है, प्रेडेशन में क्या होता है और पैरासिटिज्म में क्या होता है। यहाँ तक बात सबको समझ में आ गई? एक बार मेरे को रिस्पांस करिए, ये बात सबको समझ में आ गई कि नहीं? एमेंसलिज्म का सिंबल, जहां एक को नुकसान हो दूसरे को फायदा नुकसान कुछ ना हो, उसे कहते हैं एमेंसलिज्म। दूसरे में एक को फायदा हो दूसरे को नुकसान हो, प्रेडेशन। एक को फायदा हो दूसरे को नुकसान हो, ये पैरासाइट का भी एग्जाम हो। ये हर्बीवोरी का भी एग्जाम है। जैसे कोई प्लांट है, हर्ब्स को खा रहा है, किसी पौधे को खा रहा है, आपसे पूछ ले हर्बीवोरी, हर्बीवोरी का भी पूछ लेगा। अगर हर्बीवोरी का पूछ ले बताओ क्या होगा? हर्बीवोरी का पूछ ले तो ये भी क्या होता है, एक को प्लस एक को क्या होगा, माइनस होगा। तो आप देखोगे ये सारे एग्जाम्पल किसके हो गए, प्लस माइनस के, ठीक है। आगे आपके सामने अब आता है, सबको समझ में आ रहा है, अच्छी बात है, चलो आप लोग रिस्पांस कर रहे हो, होपफुली आपको समझ में भी आ रहा है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, एक एक एग्जाम्पल को लेते हैं, ठीक ना। चलो फिर मैं आगे बढ़ता हूँ स्लाइड पे। देखो देखो पहला हम लेते हैं पैरासिटिज्म। सबसे पहले हम लेते हैं पैरासिटिज्म। पैरासिटिज्म समझ में आएगा? पैरासिटिज्म का मतलब क्या होता है, एक होता है, देखो पैरासिटिज्म में दो पार्टनर होते हैं, पैरासिटिज्म में, पैरासिटिज्म में दो पार्टनर होते हैं, एक होता है पैरासाइट, दूसरा क्या होता है, होस्ट होता है, होस्ट होता है। पैरासाइट हमेशा क्या करता है, बेनिफिट पाता है, होस्ट क्या पाता है, माइनस होता है। जैसे मैंने आपको बताया फंगल पैरासाइट, जितने भी फंगल पैरासाइट होते हैं ना, फंगल पैरासाइट, हेलमिंथ पैरासाइट हमारी बॉडी में भी अटैक करता है, हेलमिंथ पैरासाइट, जितने भी पैरासाइट हैं, प्रोटोजोवन, प्रोटोजोवंस पैरासाइट, आप देख रहे हैं ना, ये जितने भी पैरासाइट डिजीज था इसके अंदर आते रहते हैं। तो आपको पहला लगता है पैरासिटिज्म, जहां दो पार्टनर होते हैं। देखो पैरासाइट्स, अब पैरासाइट का डिवीजन अलग अलग तरह से किया गया है। पैरासाइट में क्या होता है, हमेशा एक को बेनिफिट होगा, दूसरे को क्या होगा, नुकसान होगा। अब ये भी दो तरीके का होता है। देखो ये क्या होता है, देखो मैंने एक पॉइंट यहाँ ध्यान रखो, बहुत इंपॉर्टेंट। कहते हैं इस पृथ्वी पे 50% of the species on the earth typically feed on only a few host species. मतलब कहते हैं इस दुनिया में 50% जो इस पृथ्वी पे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, उसमें कहते हैं 50% तो ऐसे होते हैं जो होस्ट पे सर्वाइव करते रहते हैं, ठीक ना, ये बात करते हैं। निगेटिव इफेक्ट किस पे होता है, होस्ट पे होता रहता है। बेनिफिट किसको होगा, बेनिफिट किसको होगा, पैरासाइट को होगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। अब ये कहाँ कहाँ हो सकते हैं पैरासाइट, वायरस हो सकता है, बैक्टीरिया हो सकता है, प्रोटिस्ट हो सकता है, फंजाई हो सकता है, प्लांट हो सकता है, इन्वर्टिब्रेट हो सकता है, आर्थ्रोपोड्स हो सकता है, कोई भी एग्जाम्पल इसमें आ सकता है, ठीक ना। आप देखोगे, देखो क्या लिखा है, it is a relationship, it is a relationship between two organism in which one species parasite benefit for the growth and reproductions and other species host is a harmed. दूसरे को क्या होता है, नुकसान होता है। दूसरे को क्या होता है, नुकसान होता है। एक बात आप जानते हो, कभी भी पैरासाइट क्या करता है, पैरासाइट क्या करता है, parasite never kill their host. वो अपने होस्ट को कभी नहीं मारता है, रेयरली मारता है, कभी कभी, some time only, some time, क्योंकि पता है ना जिसके ऊपर आप डिपेंड रहेंगे, जो आपको भोजन देगा, अगर उसी को मार देगा तो कैसे सरवाइव करेगा। इसलिए पैरासाइट हमेशा क्या करता है, होस्ट से, होस्ट के ऊपर डिपेंड अगर है तो उसको मारने का प्रयास नहीं करता है, उससे धीरे धीरे भोजन लेता रहता है। पता है अगर होस्ट मर गया तो वो भी सरवाइव नहीं कर पाएगा, ठीक ना। इस तरह से आप देखोगे, देखो अब क्या होता है, पैरासाइट कई तरीके से सकता है। पैरासाइट क्या हो सकता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट हो सकता है। देखो ये फैकल्टेटिव पैरासाइट हो सकता है और ये क्या हो सकता है, ऑब्लिगेट पैरासाइट हो सकता है। दिख रहा है आप लोग को, ये फैकल्टेटिव पैरासाइट भी हो सकता है या ऑब्लिगेट पैरासाइट भी हो सकता है। अब जो फैकल्टेटिव पैरासाइट मैंने आपसे चर्चा की थी ना, देखो अगर आपको याद हो कि फैकल्टेटिव और इसके बारे में मैंने आपको बताया था कि फैकल्टेटिव का मतलब क्या होता है। फैकल्टेटिव का मतलब होता है there is no alternative choice, there is alternative choice, alternative choice, alternative choice, जिसके पास विकल्प हो, मतलब ऐसा पैरासाइट मैंने कहा जैसे फैकल्टेटिव, दूसरा कौन होता है, दूसरा होता है obligate, obligate, no alternative choice, no alternative choice. देखो मैंने कहा फैकल्ट ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब और फैकल्टेटिव पैरासाइट, जैसे आपको बताऊं एग्जांपल दे रहा हूं, ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब जिसके पास विकल्प ना हो, होस्ट और पैरासाइट का संबंध कंटिन्यू हो, पैरासाइट बिना होस्ट के सरवाइव नहीं कर पाए। आपने सुना होगा पक्सीनिया का नाम सुना होगा। अगर मैंने कहा obligate parasite, there is no alternative choice, parasite तभी सरवाइव करेगा जब उसका होस्ट रहेगा। जैसे आप देखो पक्सीनिया का नाम सुने होगा, क्या काज करता है पक्सीनिया, रस्ट डिजीज काज करता है। उसके होस्ट कौन होते हैं, आपने बारबेरी लीफ का नाम सुना होगा, और कौन होता है, वीट प्लांट होता है। इसका मतलब वो नहीं रहेगा तो ये सरवाइव नहीं करेगा। एल्विगो कैंडिडा का नाम सुना होगा, एल्विगो डिजीज जो क्या काम करती है, white rust of crucifer disease cause करती है, white rust of crucifer disease cause करती रहती है। और जो ये क्या करता है, वो भी क्या करता है, अगर उसके होस्ट को हटा दोगे तो सरवाइव नहीं कर सकता है। तो आपके पास देखो मैंने आपको बताया, और आपको पता है ना जो पैरासाइट होते हैं वो किसका यूज करते रहते हैं, अप्रेसोरिया का। और ये क्या करते हैं, या तो किसका यूज करते हैं, हास्टोरिया का यूज करते रहते हैं। अब ये कई तरीके से सकता है। मैंने फंजाई का एक लेक्चर दिया हुआ है, जनरल करेक्टर ऑफ फंजाई, वहां मैंने बहुत डिटेल से चर्चा की है।
कि फंगल पैरासाइट कौन कौन से होते हैं, ऑब्लिगेट, फैकल्टेटिव, उसके एग्जाम्पल्स मैंने दिए हुए हैं, तो आप लोग थोड़ा उसको रिमेंबर कर लीजिएगा कि उस स्लाइड, उस लेक्चर को सुनिएगा, हमारे यूट्यूब लेक्चर पे आपको मिलेगा, यूट्यूब चैनल पे हमारे लेक्चर मिलेगा जहाँ general character of fungal parasite के बारे में मैंने बताया हुआ है। अगर जो लोग नहीं देखे हैं उस हमारे यूट्यूब चैनल पे जाएं और general character of fungi, reproduction in fungi, दो वीडियो वहाँ अपलोड है और होपफुली अब जल्दी ही मैं फंजाई का अगला लेक्चर आपको अपलोड करूंगा, तो वहां आपको मिल जाएगा पूरा क्लासिफिकेशन, ठीक ना। तो आप जान लोगे ये फैकल्टेटिव तरह का हो सकता है, फैकल्टेटिव सेप्रोफाइट हो सकता है, ऑब्लिगेट सेप्रोफाइट होता है। थोड़ा सा डिफरेंस देख लो, मतलब क्या हो गया, ये डिफरेंस का मैंने एक टेबल दिया हुआ है, अगर आपको दिख रहा हो तो बेटर है। यहाँ पे देखो बगल में एक टेबल दे दिया है, ऑब्लिगेट और पूरा अंतर भी दे दिया है। आ, ये क्या है, इधर क्या है, देखो इधर फैकल्टेटिव है, फैकल्टेटिव है, और इधर क्या है, ऑब्लिगेट है। इस स्लाइड को थोड़ी सी आप देख लेना, यहाँ डिफरेंसेस दिया हुआ है, दोनों के अंतर दिए हुए हैं। चलो जैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पे देखो आप लोग, जैसे देखो आपको पैरासिटिज्म में इसका रिलेशन क्या होता है, एक को पॉजिटिव दूसरे को माइनस होता है, एक पॉजिटिव दूसरा होता है। इसमें एक होस्ट होता है, एक क्या होता है, पैरासाइट होता है। एक होता है पैरासाइट, दूसरा क्या होता है, होस्ट होता है, होस्ट होता है। अब ये देखो होस्ट और पैरासाइट, पैरासाइट क्या होता है, ये ऑब्लिगेट हो सकता है, ऑब्लिगेट पैरासाइट हो सकता है, या ये क्या हो सकता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट होता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट हो सकता है, ठीक है, फैकल्टेटिव पैरासाइट है। ऑब्लिगेट पैरासाइट का मतलब क्या होता है, no alternative choice, no alternative choice, living only on host, केवल होस्ट पे रहेगा। मैंने बताया कि ये और क्या हो सकता है, एग्जाम्पल पक्सीनिया का नाम सुना है, पक्सीनिया फंगस, एल्बिगो, आपको पता है ना पक्सीनिया क्या काज करता है, पक्सीनिया पक्सीनिया कौन डिजीज का करता है? रस्ट डिजीज, रस्ट डिजीज। इसके होस्ट क्या होते हैं? होस्ट क्या होते हैं? मैंने कहा बारबेरी लीफ, दूसरा क्या होता है? वीट, वीट लीफ, ठीक ना। आप इसके बिना ये सरवाइव नहीं कर सकता है। एल्विगो क्या होता है? एल्विगो कौन से डिजीज कॉज करता है? डिजीज कॉज कौन करता है? देखो ये डिजीज कॉज करता है white rust of, white rust of crucifer, crucifers. ये white rust of crucifer cause करता रहता है। और आपको पता है इसका होस्ट क्या होता है? मस्टर्ड प्लांट, ठीक है। ये इसके बिना सरवाइव नहीं कर सकता है। इसका मतलब कि जो ऑब्लिगेट पैरासाइट होते हैं उनको क्या है, there is no alternative choice, का होस्ट हटा दोगे तो सरवाइव ही नहीं करेगा। ये बात आप सबको समझ में आ गई होगी। आगे हम लोग बढ़ते हैं इसी क्रम में। अगर आप देखोगे तो आप लोग देखेंगे तो ये क्या करता है, इसी फैकल्टेटिव में क्या होता है, अल्टरनेटिव चॉइस होता है, अल्टरनेटिव चॉइस होता है, अल्टरनेटिव चॉइस होता है। जहां पे क्या होता है, अगर होस्ट सरवाइव है, होस्ट है तो ठीक है उसके ऊपर रहेगा, अगर होस्ट नहीं है तो भी सरवाइव सैप्रोफिटिकली भी कर सकता है, सैप्रोफिटिक रूप में भी सरवाइव कर सकता है। जैसे बहुत सारे फैकल्टेटिव फंगस का नाम सुना होगा, बहुत सारे आपने सुना होगा फैकल्टेटिव फंगस का, जो मैं आपको देख सकते हैं, जैसे फ्यूजेरियम का एग्जाम्पल ले लो, बहुत सारे हैं आपको फंगस के नाम जहाँ पे फैकल्टेटिव पैरासाइट के एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे आपको, ठीक ना, बहुत सारे आपको मिल जाएंगे। तो आप देखोगे इस तरह से आप देखिए, ये आपके हो गए ऑब्लिगेट पैरासाइट और फैकल्टेटिव पैरासाइट। आपको ये बात होपफुली समझ में आ गई होगी। होस्ट को क्या, पैरासाइट को क्या होता है, प्लस होता है, और इसको क्या होता है, नुकसान होता रहता है। अब एग्जाम्पल देखो आप लोग, एग्जाम्पल देखो, ये देखो, ये देखो। फिर एक क्या होता है, पैरासाइट दो तरह का हो सकता है। पैरासाइट क्या हो सकता है, पैरासाइट क्या हो सकता है, देखो एक्टो पैरासाइट हो सकता है, एक्टो पैरासाइट भी हो सकता है, और क्या होता है, इंडो पैरासाइट भी होता है। इंडो पैरासाइट क्या लिखा है, दो पैरासाइट, जो पैरासाइट बॉडी में रहता है, होस्ट के बॉडी पार्ट पे रहता है, उसे कहते हैं एक्टो पैरासाइट। जो बॉडी के, जो होस्ट के इनसाइड बॉडी में रहता है, इनसाइड बॉडी में रहता है, उसे कहते हैं इंडो पैरासाइट, उसे कहते हैं इंडो पैरासाइट। ये बात भी आपको समझ में आ रही होगी। ये क्या हो गया, ये क्या होता है, ऑन the body of, on the body रहता है। ये क्या होता है, इनसाइड बॉडी होता है, इनसाइड बॉडी पाया जाता है, इनसाइड बॉडी।
ये एक्टोपैरासाइट होता है। ये क्या होता है, कहते हैं रेस्पायर्स क्या करता है, एरोबिकली करता है। ये क्या करता है, रेस्पायर एनारोबिकली करता है। They cause the less damage to the host. याद रखिएगा, ये कभी कभी पूछ लेगा एग्जाम्पल, कभी प्रॉपर्टी आपसे पूछ लेंगे एक्टोपैरासाइट और इंडोपैरासाइट का अंतर बताओ, तो ये टेबल याद रखना, उस समय आपका ये टेबल काम करेगा एग्जाम के लिए। तो क्या करना याद रखना, ये कम डैमेज करता है, ये क्या करता है, cause death of the host. Host का कभी कभी क्या करता है, बहुत सीवियर इन्फेक्शन बॉडी के अंदर कर देता है इंडोपैरासाइट, और व्यक्ति की क्या हो जाती है, डेथ भी हो जाती रहती है। They are either hemi parasite होते हैं या होलो पैरासाइट, या कुछ रूप से पैरासाइट होंगे या कंप्लीटली पैरासाइट होंगे, कुछ पैरासाइट हो या कंप्लीटली, या क्या होते हैं, ये होलो पैरासाइट होते हैं, पूरी तरह से बॉडी में ही डिपेंड करते हैं। इंडो पैरासाइट समझ में आता है, बॉडी के अंदर। जैसे एग्जाम्पल आप देखो, एग्जाम्पल देखो, राउंड वर्म, टेप वर्म का नाम सुना है ना, टीनिया सोलियम, कहाँ पर आता है, बॉडी के अंदर, इंडो पैरासाइट है। एस्केरिस का नाम सुना है ना, एस्केरिस, एस्केरिस किसका एग्जाम्पल है, एस्केरिस, एस्केरिस ये किसका एग्जाम्पल है, इंडो पैरासाइट का, बॉडी के अंदर पाया जाता है, बॉडी के अंदर आता है। देखिए they are the temporarily intermediates या परमानेंट पैरासाइट होते हैं। These are the permanent parasite, मतलब जैसे देखो एस्केरिस है, वो जब भी पाया जाएगा, जब भी उसका जीवन चक्र चलेगा ना, वो बॉडी के अंदर चलेगा, तो परमानेंट पैरासाइट है ना इंडो पैरासाइट। ये क्या है, परमानेंट है। ये क्या है, परमानेंट है, नेंट है, ये परमानेंट है कि नहीं। और यहाँ पे कुछ होते हैं टेम्पोरेरी पैरासाइट, जैसे मैंने कहा प्लाज्मोडियम हमारे बॉडी में हमेशा रहता है, मलेरिया पैरासाइट्स वो क्या है, हमारे बॉडी में तो आता है लेकिन कुछ समय के लिए आता है, तो टेम्पोरेरी पैरासाइट हो गया। वो क्या हो गया, टेम्पोरेरी पैरासाइट। बैक्टीरिया हमारे बॉडी पे अटैक करता है लेकिन कुछ समय के लिए मेडिसिन खाते हैं हम ठीक हो जाते हैं, है? तो हमारा क्या हो जाता है, वो भी टेम्पोरेरी पैरासाइट है। लेकिन राउंड वर्म, टीनिया सोलियम, आपको इसके बाद एस्केरिस, ये सब क्या है, ये जब भी पाए जाएंगे पूरी लाइफ कंप्लीट अपनी कहाँ करेंगे, इंडो पैरासाइट के रूप में। ये परमानेंट पैरासाइट होते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये परमानेंट पैरासाइट होते हैं, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट रखना है। तो एक्टो पैरासाइट, इंडो पैरासाइट कभी भी आप याद कर लेना, केवल प्लस माइनस से याद करने से कुछ नहीं होगा। मैं बार बार कहता हूँ, हर बार एक ही तरह का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में नहीं पूछेगा, थोड़ा सा डेप्थ में जाना पड़ेगा। एक्टो पैरासाइट क्या होता है, इंडो पैरासाइट क्या होता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट क्या होता है, और इसके बाद ऑब्लिगेट पैरासाइट क्या होता है, दोनों का अंतर जानिए, ताकि जो भी आपके सामने विकल्प आए उसमें आप सही करने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा से ज़्यादा हो। समझ में आया बात ना? इसलिए जब भी पढ़ाई करिए डिटेल पढ़िए, ताकि आपके क्वेश्चन हमेशा सही हो, ठीक ना। अब देखो ये क्या है, देखो एक डिफरेंस आपका प्रीडेटर है, पैरासाइट है और पैथोजन है, ठीक ना। तो मैं थोड़ा सा इसके बारे में अभी स्लाइड को मैं आगे चर्चा करूंगा, थोड़ी सी बात कर लेता हूं तो फिर मैं आता हूं। देखो एग्जाम्पल ऑफ पैरासाइटिज्म का क्या क्या हो सकता है, हुकवर्म, That live inside the host worm. Hookworm कौन काज करता है मेरे को बताइए, अंशुमान जी बताइए, हुकवर्म कौन किससे काज होता है? हुकवर्म डिजीज के लिए कौन काजल ऑर्गेनिज्म है बताइए मुझे। निकिता जी बताइए, अंशुमान जी बताइए, रंजना जी बताइए, शिखा, दीप, जितने भी लोग हैं, अमीना जी बताइए, सभी लोग मेरे को बताओ हुकवर्म डिजीज कौन कॉज करता है? टेल मी एवरीबॉडी। चलो रिस्पांस करो, कोई रिस्पांस नहीं दे रहा है, क्या बात है? हुकवर्म डिजीज कौन काज काम करता है, कौन बताएगा? देखो भाई रिस्पांस रिस्पांस नहीं कर रहे हो आप लोग, क्या हो गया? केवल बॉटनी पढ़ना है, हैं? केवल इकोलॉजी पढ़ना है? इकोलॉजी में एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, बार बार कहता हूँ, आपके एग्जाम में आ जाएगा क्वेश्चन। हम्म, चलिए हमको बताओ आप सभी लोग, सभी हमको बताओ, बताओ आप लोग। चलो हुकवर्म कौन कॉज करता है? हुकवर्म कौन कॉज करता है? देखिए हुकवर्म कोई नहीं रिस्पांस कर रहा है। देखो हुकवर्म डिजीज कौन कॉज करता है? एनसाइक्लोमा का नाम सुना होगा, एनसाइक्लोमा, एनसाइक्लोमा डिओडनेला, ये क्या है? एक हेलमिन्थिस डिजीज है, हेलमिन्थ डिजीज है एनसाइक्लोमा डिओडनेला। ये क्या काज करता है? हुकवर्म डिजीज काज करता है। एस्केरिस का नाम सुना है? Ascaris inside the body helminth है कि नहीं? ऐसे ही प्लाज्मोडियम क्या करता है? मलेरिया काज करता है। ये कौन सा है? ये आपका प्रोटोजोवंस है, प्रोटोजोवंस है। कास्कुटा क्या है? एक ग्रोइंग ऑन द प्लांट्स, ठीक ना, ये पैरासाइट है। तो आप देखोगे इस तरह से एग्जाम्पल आप पैरासाइट भी याद किए रहो। चलो देखो, देखो ये देखो, इस तरह से आपने देख लिया, क्या देख लिया? काइंड ऑफ पैरासाइटिज्म कैसा हो सकता है? ऑब्लिगेट पैरासाइट हो सकता है, फैकल्टेटिव पैरासाइट होता है, नॉट कंप्लीटली डिपेंडेंट होता है, ऑब्लिगेट में totally depend on the host होता है। फिर मैंने बताया एक्टो पैरासाइट होता है जो बॉडी के ऊपरी सरफेस पे पाया जाए। एक होता है एंडो पैरासाइट होता है जो लिविंग इनसाइड पाया जाता रहता है, ठीक ना। तो आपको ये व्यक्ति बताया। अब देखो, अब देखो मैंने आपको बताया, देखो ये किसकी लाइफ साइकिल है? कोरोना की। देखो ये देखो, ये लाइफ साइकिल देखो आप लोग, ये लाइफ साइकिल किसकी है? प्लाज्मोडियम की।
प्लाज्मोडियम जो क्या कॉज करता है? मलेरिया कॉज करता है, मलेरिया कॉज करता रहता है। देखो देखो अब क्लासिफिकेशन का ऑफ द पैरासाइट इसके आधार पे भी किया गया है। किसके आधार पे किया गया है? On the basis of transmission. Transmission के आधार पे भी क्या किया, इसको डिवाइड किया गया है। ट्रांसमिशन के आधार पे भी पैरासाइट को डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो देखिए आप लोग, आप लोग देखिए इसके बेस पे कहा गया डायरेक्ट ट्रांसमिशन का मतलब क्या होता है? जब पैरासाइट होस्ट के ऊपर डायरेक्ट ट्रांसमिट होता हो, डायरेक्ट ट्रांसमिट होता है, जहां कह रहा है direct transmission, direct transmission occur when the parasite is transferred from one host to the another host without vector. मैंने कहा जैसे वायरस, वायरस, बैक्टीरिया, ये क्या करते हैं? डायरेक्ट, डायरेक्ट क्या करते हैं? डायरेक्ट डिजीज कॉज करते हैं, डायरेक्ट कॉज करते, डिजीज कॉज करते हैं ह्यूमन बीइंग के पास, ह्यूमन के पास करते हैं ना। वायरस बैक्टीरिया डायरेक्ट कॉज करते हैं कि नहीं? टाइफाइड हो जाता है हमको है बैक्टीरिया के द्वारा, वाटर के द्वारा बैक्टीरिया इन्फेक्शन। तो आप देखो वायरस, आज वायरस क्या है? कोरोना वायरस, देखो ना कोरोना वायरस क्या कर रहा है? Corona virus direct trans-, direct transmit हो रहा है कि नहीं? तो जो डिजीज ऐसा है जहां पे पैरासाइट डायरेक्ट ट्रांसफर होता है, किसी भी इंटरमीडिएट होस्ट की जरूरत नहीं पड़ती है, मीडिएटर की जरूरत नहीं पड़ती रहती है, उसे कहते हैं डायरेक्ट पैरासाइट्स। डायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल कौन होता रहता है? डायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल क्या है? बैक्टीरिया और वायरस। देखो वायरस है, बैक्टीरिया, साल्मोनेला टाइफाई है, चिकन पॉक्स, ये सब क्या है? इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन क्या होता है? Indirect transmission occur when the parasite is transfer from the one host to the another host with the help of the vector. Vector की सहायता से होता है कि नहीं? वेक्टर के साथ। पैरासाइट क्या है? पैरासाइट क्या हुआ? होस्ट के पास पहुंचा, होस्ट के ऊपर अटैक किया, किसकी सहायता से? हेल्प किसका ले रहा है? हेल्प, हेल्प किसका ले रहा है? हेल्प विथ वेक्टर। वेक्टर की सहायता से पैरासाइट होता है, होस्ट पर अटैक करता है। जैसे देखो एग्जाम्पल देखो, प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम मोडियम ह्यूमन पे अटैक करता है, ह्यूमन पे अटैक करता है कि नहीं? ह्यूमन पे अटैक करता है, ह्यूमन पे अटैक करता है कि नहीं प्लाज्मोडियम? और किसकी सहायता से? मॉस्किटो की सहायता से, मॉस्किटो की सहायता से कर रहा है कि नहीं? तो इंटरमीडिएट क्या है? वेक्टर की जरूरत पड़ती है। जो इंटरमीडिएट वेक्टर की सहायता से डिजीज को ट्रांसमिट करता है, होस्ट तक पहुंचता है, उसे कहते हैं इनडायरेक्ट पैरासाइट, उसे कहते हैं इनडायरेक्ट पैरासाइट। जो डायरेक्ट होस्ट पे अटैक करता है, डिजीज कॉज करता है, उसे कहते हैं डायरेक्ट पैरासाइट। जैसे बैक्टीरिया, वायरस, ये डायरेक्ट कॉज करते रहते हैं, ठीक ना। जैसे फंगल डिजीज है, वो डायरेक्ट पैथोजन पे अटैक करती है, प्लांट पे अटैक करती रहती है, तो यहाँ मीडिएटर की जरूरत पड़ती रहती है। जैसे ट्राई ट्राइपेनोसोमा का नाम सुना होगा, ट्राइपेनोसोमा ना कौन डिजीज कॉज करता है? Sleeping sickness, sleeping sickness disease, sickness, sleeping sickness disease cause करता है कि नहीं? स्लीपिंग सिकनेस डिजीज कौन कॉज करता है? ट्राइपेनोसोमा। बताओ यहाँ पे मेरे को सभी लोग बताओ, यहाँ पे वेक्टर क्या होता है? ट्राइपेसोमा क्या? ट्राइपेनोसोमा, ट्राइपेनोसोमा क्या काज करता है? एक प्रोटोजोअन्स है जो डिजीज काज करता है, स्लीपिंग सिकनेस डिजीज कॉज करता है। बताइए किस वेक्टर का यूज करता रहता है, सभी मेरे को बताओ, जितने लोग हो। अंशुमान जी बताइए, निकिता जी बताइए, दीप, सभी बताओ, रंजना, जितने लोग हैं मेरे को बताओ। स्लीपिंग सिकनेस जो डिजीज काज करता है वो ट्राइपेनोसोमा काज करता है, किसके, किस वेक्टर की सहायता से डिजीज को स्प्रेड करता रहता है? ग्लासिना पेल्पिस टिस टिस फ्लाइस, बिल्कुल सही बोला दीप जी, शिखा जी ने एकदम सही बताया है, टिस टिस फ्लाइस जिसे कहते हैं ग्लासिना पेल्पेलिस, इसके द्वारा वेक्टर की सहायता से। तो आप देखिए इनडायरेक्ट ट्रांसमिशन इसका हो रहा है, इसका ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है? इनडायरेक्ट हो सकता है। देखो, देख, ये देखो, ये कौन सा है? कोरोना वायरस, कोरोना वायरस। और आप आज जानते हो ये किसका एग्जाम्पल है? डायरेक्ट। ये किसका एग्जाम्पल है? डायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल है, है कि नहीं? देखो इसलिए डायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल है, क्यों कि ये क्या करता है? डायरेक्ट हमारे माउथ में, नोज में आ रहा है, इसी किसी इंटरमीडिएट होस्ट की जरूरत नहीं पड़ रही है। आज हम मास्क लगा के घूम रहे हैं और वायरस हमारे से दूर रह रहा है थोड़ा सा, जैसे मास्क हटाते हैं मुंह से या नाक से क्या होता है, हमारे बॉडी में चला जा रहा है, किसी इंटरमीडिएट होस्ट की जरूरत नहीं होती है। तो ये क्या कर रहा है? डायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल है। ऐसे एग्जाम में आपके पूछ सकता है। यहाँ पे देखो ये वायरस है, वायरस क्या कर रहा है? डायरेक्ट इंटर कर रहा है। देखो ये वायरस आपका है, वायरस, और ये क्या है? ह्यूमन बीइंग है, ह्यूमन। देखो ये क्या आ रहा है? डायरेक्ट ट्रांसफर हो रहा है, ठीक ना। देखो ये क्या है, सिम्टम ऑफ कोरोना वायरस के दिया हुआ है। देखो ये सब तो फीवर है, ये सब तो पढ़ना आजकल बहुत जरूरी है। ड्राई कफ हो रही है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ हो रही है, ऑक्सीजन का लेवल कम हो जा रहा है, तो ये क्या है, कोविड अटैक कर रहा है, ठीक ना। चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। ये प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम का केस मैंने बताया था, ये किसका एग्जाम्पल है बताओ, ये एग्जाम्पल किसका है, इनडायरेक्ट। ये किसका एग्जाम्पल है, इनडायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल किसका है, इनडायरेक्ट पैरासाइट का एग्जाम्पल है। इसके लिए क्या होता है, मलेरिया काज करता है, इसके लिए वेक्टर की जरूरत पड़ती है। नीड इसको किसकी होती है, नीड, वेक्टर की जरूरत पड़ती है। वेक्टर कौन यहाँ पे यूज होता है, मॉस्किटो, है कि नहीं। तो आप देखो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। एक होता है टेम्पोररी पैरासाइट्स। टेम्पोररी पैरासाइट देखो ये भी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए है, ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ये भी, ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए जैसे मैंने बोला टेम्पोररी पैरासाइट और permanent on the basis of contact with the host. Host के ऊपर इसका कॉन्टेक्ट कैसा है, लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है। ऐसा हो कि होस्ट लगातार उसकी बॉडी में बना रहे, उसके क्या पैरासाइट उसके बॉडी में लगातार बना हो, जैसे remain in the contact with their host throughout the life, पूरे जीवन चक्र उसकी लाइफ साइकिल में हो। जैसे मैंने कहा एस्केरिस, देखा ना, टीनिया सोलियम, एस्केरिस क्या होता है, हमारी इंटेस्टाइन में पाया जाता है। जब भी अपना पूरा जीवन चक्र कंप्लीट करेगा ये हमेशा क्या होगा, परमानेंट पैरासाइट है, जब भी पाएगा बॉडी के अंदर पाया जाएगा। टीनिया सोलियम जो कौन सा डिजीज काज करता रहता है, टीनिया सोलियम टेपवर्म काज करता रहता है ना। तो ये एस्केरिस, टीनिया जो हेलमिन्थ्स है ना, ये सारे के सारे क्या है, परमानेंट पैरासाइट है। जो होस्ट की बॉडी में throughout the life cycle रहता है उसे कहते हैं परमानेंट पैरासाइट। और जो टेम्पोररी पैरासाइट होते हैं वो कुछ समय के होते हैं। These are the parasites which, which come in the contact with the host for the short period, ये कुछ समय के लिए आते हैं। जैसे प्लाज्मोडियम, प्लाज्मोडियम क्या हुआ, पता चला मॉस्किटो के साथ हम पे अटैक किया, कुछ समय तक लाइफ रहा, फिर क्या हुआ, हट गया। देखो bed bugs, bed bugs, sand fly, Aedes, Culex, Anopheles, ये सब क्या है, ये देखो ये ऐसे हैं जो हमारे बॉडी में कुछ समय के लिए आते हैं, फिर क्या हो जाते हैं, हट जाते रहते हैं। देखो तो आपको कांटेक्ट के आधार पे क्या हो गया, on the basis of contact with the host, host के स्थान से कांटेक्ट कितना देर तक करते हैं, थ्रू आउट लाइफ कांटेक्ट किए रहते हैं तो उसे कहेंगे परमानेंट पैरासाइट, और कुछ समय के लिए के रहेंगे तो टेम्पोररी होंगे। देखो तो आपको ये भी समझ में आया। देखो जैसे ये देखो आपको कुछ स्लाइड दिखाता हूँ। देखो देखो ये क्या है, लाइफ साइकिल किसकी है, एस्केरिस की, एस्केरिस। ये क्या है, एस्केरिस। पहली बात तो ये इंडो, इंडो पैरासाइट का भी एग्जाम्पल है, पैरासाइट है, ये इनसाइड बॉडी रहता है। दूसरी बात ये किसका एग्जाम्पल है, परमानेंट, परमानेंट पैरासाइट। ये हमेशा क्या होता है, थ्रू, थ्रू आउट लाइफ, पूरे जीवन throughout life remain in the host, remain in host body, host body में रहता है, थ्रू आउट लाइफ होस्ट बॉडी के अंदर रहता है थ्रू आउट। तो ये क्या है देखो, ये क्या है आपका, देखो ये क्या है, एस्केरिस है, ये क्या है, हेलमिन्थ्स है, हेलमिन्थ होता है। देखो ये क्या करता है, देखो पूरा पूरा इसकी लाइफ क्या है, फीकल मैटर के द्वारा देखो एंट्री कर रहा है पूरी बॉडी के अंदर। देखो देखो ये ह्यूमन बीइंग के पूरी लाइफ साइकिल में अंदर हो रहा है। देखो ये क्या है, इंटेस्टाइन इसका, इसे राउंड वर्म भी कहते हैं। डिजीज क्या काज करता रहता है, एस्केरियासिस डिजीज कॉज करता रहता है। एस्केरिस क्या करता रहता है, एस्केरियासिस डिजीज को कॉज करता रहता है। इसका क्या है, human is the intermediate and final host. ये हमेशा क्या है, ह्यूमन बॉडी के अंदर पाया जाता है। इसका देखो क्या है, एडल्ट वर्म कहाँ आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में पाया जाता है, ठीक ना। तो आप ये देखोगे किसका एग्जाम्पल है, example of endoparasite, endoparasite, endoparasite का एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल आप किसका है, एग्जाम्पल आप किसका है, परमानेंट पैरासाइट होता है, परमानेंट पैरासाइट है ये, परमानेंट पैरासाइट का भी एग्जाम्पल है। तो आपको समझ में आ रहा है थ्रू आउट द लाइफ कहाँ पाया जा रहा है, इसकी लाइफ में ही याद कराता है। तो आपने ये चीज देख लिया, देखा समझ में आपको आ गया। ये देखो टीनिया है, Taenia solium, Taenia solium, Taenia solium का नाम सुना है ना, टीनिया सोलियम। देखो ये क्या कर रहा है, टीनिया सोलियम पिग इसका क्या है, होस्ट है, दूसरा क्या है, ह्यूमन, ह्यूमन। देखो ये भी क्या है, एक तरह से परमानेंट है, जो बॉडी के पार्ट पे पाया जाएगा, इन दोनों इंटरमीडिएट के बीच में ही पाया जाएगा, ठीक ना। अगला हमारे पास आता है, देखो तो इस तरह से आपने देख लिया क्या, प्राइमरी होस्ट, देखो परमानेंट समझ में आ गया, परमानेंट हो सकता है और क्या हो सकता है, टेम्पोरेरी हो सकता है। ये टेम देखो ये टेम्पोरेरी एग्जाम्पल हो गया, ये दूसरा क्या हो गया, परमानेंट। तो परमानेंट का एग्जाम्पल क्या हो गया, स्केरिस, टीनिया। और टेम्पोरेरी का क्या हो गया, ये मॉस्किटो, फीमेल मॉस्किटो जैसे होता है ना, एनाफिलिस, क्यूलेक्स, बेडबग, सैंडविच, ये सब क्या है, टेम्पोरेरी पैरासाइट की तरह काम करते रहते हैं। चलो और देखो on the basis of host, host के आधार पे भी क्या होता है, ये पैरासाइट दो तरह का हो सकता है, प्राइमरी होस्ट हो सकता है और सेकेंडरी होस्ट हो सकता है। एक प्राइमरी होस्ट होता है, दूसरा क्या होता है, सेकेंडरी होस्ट हो सकता है। प्राइम देखो होस्ट के आधार पे प्राइमरी होस्ट पैरासाइट हो सकता है और सेकेंडरी। कहते हैं देखो, कहता है also called as the definitive host, the host in which the parasite reach maturely and do the sexual reproduction. Primary host क्या होता है, ऐसा होस्ट जिसके अंदर पैरासाइट इंटर करता हो, अपनी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पूरी मैच्योरिटी और अपनी sexual reproduction life cycle complete करता हो, उसे कहते हैं प्राइमरी होस्ट। प्राइमरी होस्ट जैसे देखो मॉस्किटो की लाइफ साइकिल को देखा है ना, जैसे मैंने कहा ना मलेरिया, मलेरियल पैरासाइट प्लाज्मोडियम है, प्लाज्मोडियम की लाइफ साइकिल को देखो तो ये क्या है, उसमें होस्ट को पहचानो, प्राइमरी होस्ट और सेकेंडरी होस्ट की तरह। सेकेंडरी होस्ट क्या कहलाता है, जिसे कहते हैं intermediate host. Host in which the parasite live for the shorter times, shorter periods during which some developmental stage takes. उसके अंदर क्या होता है, सेकेंडरी होस्ट के अंदर क्या करता है, कुछ समय के लिए रहता है, कुछ अपनी डेवलपमेंटल कंडीशन पूरा करता है, लेकिन वहां पे रिप्रोडक्शंस पूरी नहीं करता है, पूरी अपनी एडल्ट फेज नहीं वहां पास करता रहता है, और ऐसे फेज को कहते हैं सेकेंडरी होस्ट कहते हैं। देखो जैसे आप देख सकते हो, देखो ये देखो यहाँ पे प्लाज्मोडियम, देखो ये देखो आपका मॉस्किटो है ना, देखो यहाँ पे देखो आप, ये अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट कर रहा है कि नहीं पूरी, देखो इसका एग्जाम्पल देखो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी इसकी लाइफ साइकिल प्राइमरी होस्ट और सेकेंडरी होस्ट होता है कि नहीं, प्राइमरी होस्ट और सेकेंडरी होस्ट आप देखोगे, इसको भी देखोगे, जैसे टेप वर्म के एग्जाम्पल देख सकते हो। इस तरह से आपने देखा होस्ट का क्लासिफिकेशन का आधार क्या है। अगर देखो आप लोग तो ये किस कितने तरीके से डिवाइड हो सकता है। इसका मतलब पैरासाइट जो होता है, पैरासाइट जो होता है, ये देखो ये कितने तरीके से हो सकता है, ये हो सकता है नेचर के बेस पे हो सकता है, ऑब्लिगेट, फैकल्टेटिव, फैकल्टेटिव हो सकता है। ये क्या हो सकता है, टेम्पोरेरी हो सकता है, परमानेंट हो सकता है।
ये किस बेस पे है? होस्ट के नेचर के अनुसार पे, होस्ट रिमेनिंग के अनुसार उसके बॉडी में कितने पार्ट रह सकता है। इसके होस्ट के आधार पे क्या हो सकता है? प्राइमरी हो सकता है, ये सब ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट है। प्राइमरी होस्ट पैरासाइट, सेकेंडरी भी हो सकता है होस्ट पैरासाइट। ये क्या हो सकता है? एक्टोपैरासाइट हो सकता है। ये क्या हो सकता है? एंडोपैरासाइट हो सकता है, एंडोपैरासाइट हो सकता है। तो इस तरह से देखा आपने, इसके नेचर को डिवाइड भी कर दिया गया है, ठीक ना। आप देखो obligate, facultative, temporary, permanent, primary, secondary, ectoparasite, endoparasite, ये सब डिवीजन दिया गया पैरासाइट का, उसके नेचर के आधार पे दिया गया है। आप इसको नेचर में बहुत सारे एग्जाम्पल देखोगे और आपको जगह जगह प्लांट, प्लांट पैथोलॉजी के अंदर देखोगे, बैक्टीरिया के अंदर, वायरस के अंदर, उनका जो क्लासिफिकेशन का आधार है ना पैरासाइट का, इस बेस पे दिया हुआ जो मैंने आपको बता दिया। तो कभी आप देखो फंगस के बेस पे सुनते रहते हो, obligate fungus, facultative fungus, primary host, secondary host, primary host parasite, secondary host parasite, ectoparasite, endoparasite. जो जितने भी नाम आपके एग्जाम में आते रहते हैं ना, जितने भी टर्म ये आते रहते हैं, जो भी डिजीज सिस्टम जो हम पढ़ते हैं, तो आप भी देखोगे ये टर्म हमेशा यूज होते रहते हैं। तो इसको समझने का आधार मैंने आपको बता दिया किस बेस पे ये होते रहते हैं। और क्या हो सकता है, ये डायरेक्ट भी हो सकता है, मैंने आपको बताया। ये क्या हो सकता है, डायरेक्ट, डायरेक्ट। और क्या हो सकता है, देखो मैंने आपको बताया ना, ये डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, ये भी आधार बता दिया, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। ये सब क्या है, बेस है कि इनको डिवाइड करने का तरीका है, जो आपकी जगह जगह नाम आप सुनते जाओगे, किसी एनिमल केस में सकते हो, प्लांट के समय में, बैक्टीरिया में, वायरस में, तो परेशान होने की इनके लिए ज़रूरी नहीं है। इन टर्मों की मीनिंग समझ लीजिए, अगर मीनिंग समझ गए तो हमेशा आप एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा सही करते रहेंगे, ठीक ना। तो मैंने आपको सारे को एक एक करके बता दिया, देखो देखो एक एक करके बता दिया, लाइफ साइकिल बता दिया, देखो primary host, secondary host, contact with temporary host, perma, फिर इसके बाद मैंने आपको बता दिया, देखो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट बता दिया। माइक्रो पैरासाइट और माइक्रो पैरासाइट भी होते हैं, जो स्मॉल साइज के होते हैं उनको माइक्रो पैरासाइट कहते हैं, जो लार्ज साइज के होते हैं बैक्टीरिया वायरस स्मॉल साइज के होते हैं, जो लार्ज साइज के होते हैं जैसे हुकवर्म, टेपवर्म, एक आधार ये भी आपका हो गया। यानी इतने तरीके से क्या है पैरासाइट को डिवाइड किया जा सकता है। चलो ये बात भी आप लोग को समझ में आ गई होगी। देखो कुछ डिजीज का नाम मैं बता दे रहा हूँ, जैसे देखिए यहाँ पे डिजीज दिया हुआ है, देखो ये इंपॉर्टेंट है, मलेरिया।
डिजीज का नाम भी मैंने दे दिया है, जब भी आप इस लेक्चर को सुनना तो इस टेबल को याद कर लेना ताकि डिजीज भी आपको याद रहे एग्जाम में। यहाँ देखो मलेरिया किससे होता है, प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम वाइवैक्स होता है। देखो आपको अफ्रीकन ट्राइपेनोसिमा, ट्राइपोना, ट्राइपेनोसोमा, चौगा डिजीज कई बार पूछा है, क्रुजाई, ट्राइपेनोसोमा, लेस्मेनियासिस देखो दिया है ना। तो ये सब क्या दिया है, ये सब क्या है, प्रोटोजोवन डिजीज है। क्या है, प्रोटोजोवन डिजीज का टेबल थोड़ा सा आप लोग याद कर लेना। प्रोटोजोवंस डिजीज, प्रोटोजोवन डिजीज जो क्या है, protozoan parasite, parasite protozoan disease के बारे में दिया हुआ है। देखो ये क्या है, ये भी क्या है, पैरासाइट है, पैरासाइट प्रोटोजोवंस डिजीज है, डिजीज के नाम है। तो ये थोड़ा सा आप लोग रिमेंबर कर लो। जैसे क्या दिया है, अमीबियासिस दिया हुआ है, डिसेंट्री है, अमीबा है, देखो ना, तो सबका दिया हुआ है, मैंने सबका नाम लिख दिया है, तो आप लेडीज स्लाइड को देख लेना, ये डिजीज के बारे में दिया हुआ है, ठीक ना। आप देखो एक चीज और अभी आपको बताना मेरे को, देखो अगला इंपॉर्टेंट स्लाइड आपके सामने है, पैरासिटॉइड क्या होता है, that is very much important. What is the parasitoid, देखो ये एग्जाम में इंपॉर्टेंट आपके है, पैरासिटॉइड क्या होता है। देखो पैरासाइट तो आप जानते हो, अब हमारे सामने आता है व्हाट इज द पैरासिटॉइड, ये आपके एग्जाम में आ जाएगा। प्लस माइनस देखो दिया हुआ है, पैरासिटॉइड दिया है। It is a different from, देखो लिखा है it is a different from the parasite. Parasite, parasitoid is an organism that live its entire life attach to the with a single host. यह एक सिंगल होस्ट के लाइफ साइकिल में इंटायर पूरी लाइफ सेट क्या आता है, अटैच कर लगता है। However, however unlike a true parasite, true parasite it ultimately sterilize और किल और फाइनली कंज्यूम द होस्ट होता है। पता है ना, पैरासिटॉइड का मतलब क्या रहता है, यहाँ जो पैरासाइट होता है अपने होस्ट के साथ थ्रू आउट लाइफ जुड़ा हुआ रहता है, थ्रू आउट लाइफ जुड़ा होता है। और कहता है, मैंने आपको बताया था कि पैरासाइट अपने होस्ट को मारता नहीं जनरली है, इसलिए नहीं मारता है, उसको पता है अपने होस्ट को मार दूंगा तो भोजन कहाँ से मिलेगा। जानते हो ना, आजकल दुनिया ऐसी हो गई है कि जब आपके ऊपर कोई पैरासाइट हो जाता है, होस्ट को बेचारे को जिंदा रखता है। जैसे कहते हैं ना कि एग्जाम्पल बताऊं, एक व्यक्ति को लगा या तो मार दो, मर जाना ज्यादा आसान है, घुट घुट के मरना कठिन है। तो पैरासाइट बड़ा खतरनाक होता है, अगर कोई इंसान पैरासाइट हो जाए तो ज्यादा खतरनाक है, अगर वो प्रीडेटर है तो ज्यादा खतरनाक नहीं है। प्रीडेटर अपने होस्ट को मार देता है, कभी देखा टाइगर अगर डियर को पाएगा तो खत्म कर देगा, लेकिन पैरासाइट अपने होस्ट को नहीं मारता है, वो जानता है इसी से तो भोजन मिलने वाला है। तो जानते हो, ये भी बात जानना है, पैरासाइट क्या करता है, अपने होस्ट को मार देता रहता है, मारता नहीं रहता है। लेकिन पैरासिटॉइड में क्या होता है, जो पैरासाइट होता है अपने होस्ट के साथ थ्रू आउट लाइफ संबंध बनाए रहता है और अल्टीमेटली लास्ट में क्या करता है, पैरासाइट होस्ट को मार देता रहता है। तो ये क्या होता है, पैरासिटॉइड होता है। Parasitoid are generally larger relative to their host. मैंने कहा ना, जनरली देखो पैरासाइट क्या होता है, पैरासाइट जो होता है, पैरासाइट और होस्ट नॉर्मल कंडीशन में क्या होता है, नॉर्मली, नॉर्मली क्या होता है, पैरासाइट होता है स्मॉलर साइज का होता है, स्मॉलर साइज होता है। होस्ट क्या होता है, लार्जर होता है, लार्जर होता है। जैसे एग्जाम्पल देखो, पक्सीनिया, ये क्या है, पैरासाइट है, और होस्ट क्या है, होस्ट क्या है, होस्ट बारबेरी प्लांट, और कौन है, वीट। तो ये दोनों क्या है, लार्जर साइज के होते हैं। ये क्या है, लार्जर साइज के होते हैं, लार्जर साइज के होते हैं, लार्जर साइज के होते हैं। और ये क्या होता है, ये पैक्सीनिया जो पैरासाइट है क्या है, स्मॉलर है। इसका मतलब ये होता है कि जनरली क्या होता है, जनरली क्या होता है, पक्सीनिया क्या है, स्मॉलर है, ये क्या है, स्मॉलर है। और होस्ट, होस्ट क्या होता है, लार्जर साइज का होता है। आप देखते हैं, आप देखते हैं कि नॉर्मल कॉन्सेप्ट ये कहता है कि पैरासाइट क्या होता है, होस्ट से छोटा होता है। जितने भी फंजाई देखो, फंगल इन्फेक्शन देखो, एल्विगो को देखो, तो प्लांट से क्या होता है, छोटा होता है। पैरासाइट क्या होता है, जल्दी क्या होता है, छोटा होता है। लेकिन, लेकिन नॉर्मली पैरासाइट, पैरासाइट और पैरासिटॉइड में क्या होता है, सिटॉइड में क्या होता है, पैरासिटॉइड में क्या होता है, देखो पैरासाइट क्या होता है और होस्ट। पैरासाइट क्या होता है, जल्दी क्या गया है, पैरासाइट जल्दी लार्जर होता है, लार्जर होता है, लार्जर साइज होता है। और होस्ट क्या होता है, स्मॉलर होता है। तो याद रखिएगा, ये डिफरेंस याद रखिएगा, पैरासाइट और पैरासिटॉइड। जैसे देखो एग्जाम्पल देखो, एक एग्जाम्पल देखो, वास्प और कैटरपिलर का रिलेशनशिप, वास्प एंड कैटरपिलर का रिलेशनशिप। देखो यहाँ पे, यहाँ पे देखो, ये देखो, ये क्या है, वास्प, ये क्या है, वास्प है, वास्प है। और ये क्या है आपका, कैटरपिलर, कैटरपिलर है। ये देखो, ये वास्प एंड कैटरपिलर का रिलेशनशिप है। यहाँ पे देखो एक टेबल दिया है, टेबल दिया है, थोड़ा सा याद कर लेना, टेबल याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, होपफुली आपको दिख भी रहा होगा। कहा गया parasitoid, parasitoid refer to the organism that live with the parasite and kill their host. यानी मैंने आपको बताया, क्या अंतर बताया कि जो पैरासाइट होता है, पैरासाइट होता है वो पैरासाइट क्या करता है, no kill the host, no killing host, ये अपने होस्ट को नहीं मारता रहता है। लेकिन पैरासिटॉइड क्या होता है, सीटॉइड क्या होता है, होस्ट को क्या कर देता है, होस्ट किलिंग। जनरली, जनरली क्या करता है, होस्ट की किलिंग कर देता रहता है। देखो क्या कर रहा है, इवेंचुअली किल दिया गया द होस्ट, होस्ट को क्या करता है, किल कर देता रहता है। ये क्या होता है, नॉक्टर्नल होता है। देखो क्या कर रहा है, ये पैरासिटॉइड क्या होता है, जनरली क्या होता है, नॉक्टर्नल होता है, नॉक्टर्नल होता है। ये क्या होता है, नॉक्टर्नल और डायर्नल दोनों होता है। ये क्या होता है, कैन बी डायर्नल, डैन भी नॉक्टर्नल हो सकता है। ये इंपॉर्टेंट अंतर थोड़ा सा जान लो, पैरासाइट एंड पैरासिटॉइड के भी होता है, ठीक ना। हाईली होस्ट स्पेसिफिक होता है, इसका मतलब क्या होता है, ये हाईली होस्ट स्पेसिफिक होता है। पैरासिटॉइड क्या होता है, पैरासिटॉइड क्या होता है, पैरासिटॉइड क्या होता है, पैरासिटॉइड क्या होता है, होस्ट स्पेसिफिक होता है, हाईली होस्ट स्पेसिफिक होता है, हाईली होस्ट स्पेसिफिक होता है। नॉक्टर्नल होता है, नॉक्टर्नल जनरली होता है, नॉक्टर्नल होता रहता है। देखो क्या लिखा है, highly susceptible to the biological control, मतलब कहते हैं ना कि पैरासिटॉइड को बहुत जल्दी आप ससेप्टेबल होता है, उसको बायोलॉजिकल कंट्रोल के द्वारा बहुत जल्दी कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन पैरासाइट को जल्दी कंट्रोल करना आसान नहीं होता है। तो ये सब थोड़ा सा डिफरेंसेस आप लोग जान लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंसेस है जो आपको जानना इस टेबल में लिखा गया है, ठीक ना। ये सब थोड़ा सा आप लोग जान लो। कहते हैं ये क्या होता है, होस्ट स्पेसिफिक होता है। पैरासाइट के पास क्या होता है, उसके पास कई होस्ट हो सकते हैं। एक पैरासाइट के पास क्या हो सकता है, कई हो सक-, हो सकते हैं। जैसे टीनिया सोलियम, आपको पता है ना, पिग के अंदर भी है, ह्यूमन बॉडी के अंदर है। ये देखो पैरासाइट का होस्ट दो हो गया। जैसे मैंने बोला मलेरिया, इंसेक्ट भी उसका होस्ट हो गया और ह्यूमन भी, सॉरी उसके पास क्या है, मॉस्किटो भी होस्ट हो गया और ह्यूमन बॉडी भी हो गया प्लाज्मोडियम का। तो पैरासाइट के पास कई होस्ट हो सकता है और पैरासिटॉइड के पास क्या है, हाईली स्पेसिफिक होता है, मोस्टली क्या होता है, एक ही होस्ट पाया जाता रहता है। पैरासिटॉइड क्या होता है, नॉक्टर्नल जनरली होता है, और जो होता है पैरासाइट क्या हो सकता है, नॉक्टर्नल भी हो सकता है और डायर्नल भी हो सकता है। तो ये सब रिमेंबर, थोड़ा डिफरेंस आप लोग याद कर लेना, ये इंपॉर्टेंट आपका है। देखो ये देखो ये क्या होता है, एक्टोपैरासिटॉइड भी हो सकता है, एक्टोपैरासिटॉइड भी हो सकता है और ये एंडोपैरासिटॉइड भी हो सकता है। देखिए in which develop externally, externally external body part पे ये ग्रो कर सकता है। और जैसे Bracon brevicornis on the coconut black headed caterpillar पे ग्रो करता रहता है। इंडोपैरासिटॉइड क्या होता है, in which develop in the body के अंदर करता है। जैसे इरिबोरियस ट्रोकेंट्रस जो होता है ये कोकोनट ब्लैक हेडेड कैटरपिलर के बॉडी के अंदर ग्रो करता रहता है। देखो ये वाला, देखो ये देखो डिफरेंस दिया हुआ है ना, ये देखो डिफरेंस एक्टोपैरासाइट और एंडोपैरासाइट का अंतर आपको दिख रहा है। देखो ये भी आपको डिफरेंस जानना जरूरी है। चलो बाकी सबको समझ में आ रहा है, एक बार हमको रिस्पांस करिए। रंजना जी, शिखा जी, अंशुमान जी, निकिता जी, जितने लोग भी जुड़े हुए हो और भी जितने लोग जुड़े हुए हैं, आप सब मेरे को रिस्पांस करिए। समझ में आ रहा है आप लोग को, समझ में आ रहा है तो ये बात भी आपको समझ में आ गई होगी। पैरासिटॉइड, यहाँ पे पैरासिटॉइड, इन दोनों का अंतर समझ में आ गया। देखो एक डिफरेंस और दिखाता हूँ, एक टेबल देखो मैं आपको और दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो प्रीडेटर पैरासाइट होता है। देखो प्रीडेटर क्या होता है, देखो एक थोड़ा सा करेक्टर और जान लो तो इसके बाद तीनों साथ दिखाता हूँ। देखो एक होता है पैथोजन, पैथोजन का मतलब क्या हो गया, ये पैरासाइट, पैरासाइट वाला केस हो गया। ये क्या हो गया, पैरासिटॉइड। ये क्या हो गया, प्रीडेटर। तीनों का डिफरेंस जान लेना बहुत जरूरी है। डिफरेंस किसके किसके बीच में, देखो पैरासाइट, पैरासिटॉइड और इसके बाद किसका, पैथोजन का, सॉरी प्रीडेशन। इन तीनों का अंतर भी जानना बहुत जरूरी है। समझ में आ रहा है? ओके गुड, आप सबको समझ में आ रहा है, अच्छी बात है। इनके डिफरेंस को भी जानना जरूरी है। देखो क्या लिखा है, प्रीडेटर्स क्या होता है, जल्दी स्ट्रांगर होता है प्रीडेटर। देखो मैंने कहा ना प्रीडेटर का थोड़ा समझ लो। प्रीडेटर में क्या होता है, एक होता है प्रीडेटर, दूसरा क्या होता है, सॉरी प्रीडेशन। प्रीडेशन में क्या होता है, एक क्या होता है, प्रे होता है। प्रे को नुकसान होता है, प्रीडेटर क्या होता है, प्लस होता है। जैसे मैंने बोला ना टाइगर और यहाँ पे डियर, टाइगर और डियर। देखो कुछ अंतर आपको जान लेना बहुत जरूरी है। मैंने कहा कि प्रीडेटर हमेशा बड़ा होता है, और प्रे छोटा होता है। देखो टाइगर बड़ा होता है जनरली ना, डियर छोटा होता है। यही कारण है कि जो बड़ा ऑर्गेनिज्म होता है छोटे वाले पर अटैक करता है और उसको किल कर देता है। टाइगर जब भी अटैक करेगा डियर को तो मरना ही मरना है, समझ आया ना। तो ये अंतर आप देख सकते हो, जनरली लार्जर होते हैं। पैरासाइट में क्या होता है, पैरासाइट जनरली छोटा होता है और होस्ट क्या होता है, बड़ा होता है। जैसे पक्सीनिया प्लांट उसका बड़ा होता रहता है, ठीक है। देखो लिखा गया stronger, larger and more intelligent than prey. शेर ज्यादा इंटेलिजेंट होता है डियर से, यही कारण कि दौड़ा लेता है, पकड़ लेता है, सारी चीज देखते रहते हो। और देखो पैरासाइट क्या होता है, स्मॉलर थोड़ा होता है, बट कहते हैं स्मॉलर होता है, लेकिन जनरली ये भी क्या होता है, मैंने कहा ये भी जनरली क्या होता है, बड़ा ही होता रहता है। पैथोजन क्या हो सकता है, माइक्रो इसमें क्या होता है, स्मॉलर होता है, स्मॉलर साइज का होता रहता है। देखो very active in the habitat, predator active होता है, स्लगिश नेचर का होता है, पैरासिटॉइड होता है। और प्रीडेटर क्या होता है और पैथोजन क्या होता है, पैरासाइट क्या होता है, पैरासाइट देखो बल्ली, पैरासाइट क्या होता है, एक्टिव तब होता है जब उसको होस्ट मिलता है। पैक्सिनिया, पैक्सिनिया को होस्ट मिलते ही अटैक, जैसे मैंने बोला ना एल्बी को, तो ये क्या होता है, एक्टिव तब होता है जब उसका क्या मिल जाता है, उसका मिल जाता है होस्ट मिल जाता रहता है, ठीक ना। कुछ चीजें आपको ध्यान रखना है। कहते हैं कि प्रीडेटर अपने होस्ट को हमेशा किल कर देता है, पता है ना, होस्ट को किल कर देता है, लेकिन पैरासाइट अपने होस्ट को क्या करता है, किल नहीं करता रहता है। पैरासिटॉइड क्या आता है, वो जनरली वो भी किल कर देता रहता है। तो थोड़ा डिफरेंस जानते रहो, ये डिफरेंस जानना बहुत जरूरी है आपको है। देखो तो आपने पैरासिटॉइड को देखा, अब देखो अगला हमारे सामने आता है प्रीडेशंस क्या होता है। मैंने बताया ना प्रीडेशंस, प्रीडेशंस, प्रीडेशंस में क्या होता है, एक आपका होता है प्रीडेटर, दूसरा क्या होता है, प्रे होता है। जैसे मैंने बोला ना टाइगर और डियर। अब देखो ये प्लस होता है और ये हमेशा बेनिफिट होगा, ये क्या होगा, माइनस होगा। जनरली क्या होता है, जनरली मैंने आपको बताया, जनरली प्रीडेटर्स आर लार्जर होते हैं, जनरली हमेशा बड़ा होता है। Predator kill their host, their host, host को क्या करता है, किल कर देता रहता है। देखो तो प्रीडेशन का मतलब क्या होता है, जहां पे एक प्रीडेटर होता है और दूसरा प्रे होता है। प्रीडेटर क्या हो सकता है, हर्बीवोरस हो सकता है। प्रीडेटर क्या हो सकता है, प्रीडेटर क्या हो सकता है, हर्बीवोरस हो सकता है, हर्बीवोरस हो सकता है या कार्निवोर हो सकता है।
हर्बीवोर्स कौन होता है? जो प्लांट को ईट करता रहता है। जैसे देखो हर्बीवोर्स कौन है? डियर। कार्निवोर्स क्या हो सकता है? जो मीट को खाता हो, कार्निवोर्स होता है, ठीक ना। इस तरह से क्या देखा कि ये क्या हो सकता है? प्रीडेटर क्या हो सकता है? हर्बीवोर्स प्रीडेटर भी हो सकता है और कार्निवोर्स प्रीडेटर भी हो सकते रहते हैं, ठीक है। इस तरह से हम देखते रहते हैं, इस तरह से हम देखते हैं। चलो आगे हम लोग बढ़ते हैं। प्रीडेटर क्या हो सकता है? कार्निवोर्स हो सकता है, इंसेक्टिवोर्स हो सकता है, कुछ क्या हो सकते हैं प्रीडेटर? तो इसका मतलब प्रीडेटर क्या हो सकता है? प्रीडेटर क्या हो सकता है? देखो हर्बीवोर्स हो सकता है, हर्बीवोर्स हो सकता है कि नहीं? मैंने आपको बताया ये क्या हो सकता है। देखो यहाँ पे मैंने आपको बताया ये हर्बीवोर्स भी हो सकता है और ये क्या हो सकता है? कार्निवोर्स भी हो सकता है, ये कार्निवोर्स भी हो सकता है, ये कार्निवोर्स हो सकता है, ये क्या हो सकता है? और इंसेक्टिवोर्स हो सकता है, इंसेक्टिवोर्स हो सकता है। का हर्बीवोरस जो हर्ब्स को खाता हो, कार्निवोरस जो मीट को खाता हो, इंसेक्टिवोरस जो इंसेक्ट को खा सकता है। देखो carnivores lion, tiger kill their prey, goat, cow कर देता है। इंसेक्टिवोरस क्या होता है? Generally grow in the marshy area, nitrogen deficient plant soil होते हैं ना, जैसे इंसेक्टिवोरस प्लांट होता है, सुना ना, निपेंथिस, ड्रोसेरा, ये सब क्या है? इंसेक्टिवोरस बोरस प्लांट, पढ़ा ना इंसेक्टिवोरस प्लांट का आपने नाम सुना है, जो नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए क्या करते हैं? इंसेक्ट को खाते रहते हैं, इंसेक्ट को पकड़ लेते रहते हैं। जैसे निपेंथिस का नाम सुना होगा, निपेंथिस पीचर प्लांट जिसे कहा जाता है, ड्रोसेरा का नाम सुना होगा, तो ये क्या हो सकता है? हर्बीवोर्स हो सकता है, कार्निवोर्स हो सकता है और इंसेक्टिवोर्स हो सकता है। और कहते हैं इट, देखो क्या लिखा है, it is an act of capturing, killing and eating. कहते हैं कि प्रीडेशंस में, प्रीडेशंस के अंदर, प्रीडेशंस के अंदर कैप्चर, किलिंग और क्या होता है? Eating. These are the normal phenomena. कभी भी शेर क्या डियर को पकड़ेगा तो छोड़ देगा, पहले कैप्चर करेगा दौड़ा करके, इसके बाद क्या करेगा? किल करेगा, फिर क्या करेगा? ईट कर जाएगा। इस तरह से प्रेडेशन में किलिंग इज मोरली कॉमन होती है। प्रेडेटर हमेशा क्या होता है? लार्जर साइज का होता है। प्रेडेटर क्या होता है? लार्जर साइज का होता है। जनरली क्या होता है? लार्जर साइज होता है। जनरली क्या होता है? जनरली लार्जर साइज का होता है। ये सब बात आपको ध्यान रख लेना है, ठीक है। प्रेडेशन में क्या होता है? देखो प्रेडेशंस में क्या होता है, देखो ये ग्राफ दिया हुआ है, कभी ये ग्राफ आ जाए तो देखो ग्राफ में क्या होता है, देखो ग्राफ कैसे होता है। जल्दी प्रे प्रीडेटर का ग्राफ देखोगे ना तो कहते हैं कुछ ऐसे बढ़ता रहता है। कैसे बढ़ता रहता है देखो, ये क्या है प्रे और ये क्या है प्रीडेटर। देखो इसको समझना जरूरी है, प्रे प्रीडेटर का ग्राफ इसलिए जान लेना जरूरी है, कभी भी आपके एग्जाम में आ जाएगा इस तरह का ग्राफ। और यहाँ क्वेश्चन CSIR में आया हुआ है, प्रे प्रीडेटर का एक ग्राफ आया हुआ था और इस ग्राफ में देख बताना था ए और बी क्या रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे इसने क्या किया, ऐसे ग्राफ बना दिया और प्रे और प्रीडेटर को लिखा जहाँ मैं वहां हटा दिया, पूछा बताओ कौन प्रे है कौन प्रीडेटर है। आपको पता है ना, कभी भी जंगल के अंदर प्रेडेटर की संख्या बढ़ जाए, प्रेडेटर की संख्या बढ़ जाए, जैसे टाइगर की, अगर टाइगर की संख्या जंगल में बढ़ रही है इसका मतलब किसकी संख्या कम हो गई है, डियर की। डियर की संख्या क्या हो जाएगी उस समय, कम हो जाएगी। डियर की संख्या क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। यानी जब प्रेडेटर हाईएस्ट होगा तो प्रे क्या कम होगा, जब प्रे हाईएस्ट होगा, ये क्या डॉटेड लाइन क्या है, प्रे, ये प्रे। तो देखो जब प्रे, प्रे यहाँ पे देखो लिखा है ना प्रे, और यहाँ पे क्या है प्रीडेटर। इसका मतलब कि जब, जब प्रेडेटर हाईएस्ट होगा, प्रेडेटर हाई होगा, तो आप बताओ उस समय प्रे क्या होगा, प्रे क्या होगा, लोएस्ट होगा, सबसे कम होगा कि नहीं। अगर जंगल के अंदर टाइगर की संख्या बढ़ जाए, ये बता रहा है कि वहां पे डियर की संख्या कम हो रही है, क्योंकि सबको शिकार करेगा, सबको मार देगा। और किसी जंगल में डियर की संख्या सबसे ज्यादा है, डियर ही डियर दिख रहे हैं, ये बता रहा है, ये, ये बता रहा है कि वहां पे किसकी संख्या कम है, टाइगर की संख्या कम है। इसका मतलब प्रे प्रेडेटर के रिलेशनशिप में देखोगे अगर प्रे हाईएस्ट है तो प्रेडेटर क्या है, लोएस्ट है। अगर प्रेडेटर हाईएस्ट है तो प्रे क्या है, लोएस्ट है। तो देखो इस तरह से ये ग्राफ कभी भी आपके एग्जाम में आ जाए, प्रेडेटर हाईएस्ट होगा तो प्रे कम, प्रे, प्रे ज्यादा तो प्रेडेटर कम। तो ये बात आपको समझ में आई ना, एक ग्राफ भी कभी आपसे एग्जाम में पूछ लेगा। देखो ये देखो अंतर, देखो पैरासाइटिज्म और प्रेडेशन का अंतर। प्रेडेशन इसमें भी क्या होता है, प्लस माइनस होता है, इसमें भी क्या होता है, प्लस प्लस माइनस होता है, ये भी plus minus. Host is the larger, parasite में क्या होता है, होस्ट लार्जर होता है कि नहीं, मैंने बताया ना। पैरासाइट के अंदर क्या होता है, पैरासिटिज्म। पैरासाइट क्या होता है? पैरासाइट जनरली क्या होता है? स्मॉल होता है। होस्ट क्या होता है? लार्ज होता है। लार्ज होता है कि नहीं पैरासिटिज्म में? तो देखो होस्ट लार्ज, इसमें क्या होता है? प्रे इज स्मॉल, प्रे छोटा होता है तभी तो उसकी किलिंग हो जाती है। पैरासाइट क्या है? पैरासाइट्स आर होस्ट स्पेसिफिक होता है, predator are the not prey specific. अब टाइगर के लिए जरूरी नहीं कि डियर ही उसको पसंद है, उसको तो सबसे अच्छा पसंद कौन है? Human being. आपको देखेगा डियर को छोड़ देगा, क्योंकि कभी-कभी उसका मूड बदल जाता है, तो उसके मूड पे डिपेंड करता है किसको टेकअप करेगा। यानी प्रेडेशन में क्या होता है, मैंने कहा प्रेडेटर होस्ट स्पेसिफिक जल्दी नहीं भी होता है, वो किसी को भी खा सकता है टाइगर, लेकिन पैरासाइट क्या होता है? होस्ट स्पेसिफिक होता है। Parasite are generally small in size होते हैं, predator are the larger size होते रहते हैं। Parasite are the less mobile होते हैं and have the poor means of dispersal. कहते हैं ना कि देखो पैरासाइट क्या, प्लांट पैरासाइट है, पक्सीनिया एल्बिगो होस्ट मिलेगा उस पर अटैक, ये मोबाइल नेचर का तो है नहीं। अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म में ही देख लो तो ये ज़्यादा मोबाइल नेचर का नहीं होता है, पैरासाइट होता है। लेकिन प्रेडेटर, प्रेडेटर मोबाइल नेचर का होता है, आपको पता है ना। प्रेडेटर जैसे टाइगर, टाइगर दौड़ के रनिंग करते हुए अपने होस्ट को पकड़ता है, इसका मतलब ये क्या बेसिकली क्या होता है, मोबाइल इन नेचर का होता है। Capable of capturing the prey, दौड़ा के पकड़ने की क्षमता इसके पास होती है। Parasite have the high biotic या रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल, मैंने कहा ना पैरासाइट के पास बायोटिक पोटेंशियल ज्यादा होती है, predator have the less biotic potential. Come number of individual produce करता रहता है, ये बात ध्यान रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके है, इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए होता है। Parasite does not kill their host immediately, parasite अपने होस्ट को जल्दी किल नहीं करता है, लेकिन प्रेडेटर जल्दी क्या करता है, किल कर देता है, अपनी होस्ट को कर देता रहता है। तो ये डिफरेंस याद कर लेना, जैसे hook worms, tape worms, trypanosoma, lions, tiger, crocodiles, ये सब एग्जाम्पल हो गए, ठीक ना। आप देख लो, अब आपको ये टेबल समझ में आ जाएगा, ये भी टेबल समझ में आ जाएगा। यहाँ पे जो मैंने आपको बताया तीनों एक साथ में देखो, यहाँ पे देखो याद रहेगा। देखो प्रेडेटर्स जनरली ये वाला डिफरेंस, ये टेबल आप लोगों को रिमेंबर कर लेना है, मैं तीनों का डिफरेंस बता दिया हूँ। पैरासाइट, पैरासिटॉइड और प्रेडेशन में क्या अंतर होता है, इस टेबल को एक बार रीडिंग कर लेना, क्वेश्चन हमेशा सही होगा। प्रयास ये करता हूँ कि आपको हर तरह का डिफरेंस बताऊं जहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता रहता है। देखो देखो, चलो अब हम लोग बात करते हैं हर्बीवोरी। हर्बीवोरी में क्या होता है, हर्बीवोर्स का मतलब क्या होता है, देखो हर्बीवोर्स, हर्बीवोर्स क्या होता है? दोज डिपेंड्स ऑन हर्ब्स, जो पौधों को खाता है उसे कहते हैं हर्बीवोर्स कहते हैं। तो हर्बीवोर्स किसका एग्जाम्पल है बताओ, इसमें ये क्या होता है? मैंने कहा ना प्लस माइनस, एक एनिमल है, देखो एनिमल है, ये देखो ये क्या है, जानवर है ना, एनिमल, और ये एरिया क्या है, प्लांट, प्लांट। तो एनिमल को क्या होगा, प्लस फायदा हो रहा है, प्लांट को खा रहा है, प्लांट को नुकसान हो रहा है, प्लांट को खा रहा है तो प्लांट को क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है। इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे दो होते हैं, एक होता है एनिमल, यानी जिसे कहते हैं हर्बी, देखो लिखा ना हर्बीवोर्स, दूसरा क्या होता है, प्लांट। इसको क्या होता है, प्लस प्लांट को खाएगा तो प्लांट का तो नुकसान होगा, वो क्या होगा, प्लांट की संख्या कम हो जाएगी, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होगा। एनिमल को क्या मिलेगा, भोजन मिल जाएगा। इस तरह से ये क्या पाता है, फूड क्या प्राप्त करता है। प्लांट को क्या हो गया, माइनस नुकसान हो गया, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो गई, बायोडाइवर्सिटी लॉस। इसके पास क्या है, बायोडाइवर्सिटी लॉस हो रही है, समझा ना, इसकी बायोडाइवर्सिटी घट जा रही है, प्लांट की संख्या घट जा रही है। ये भी क्या एक तरह से एक ऐसा रिलेशनशिप है जहां पे क्या होता है, एनिमल या हर्बीवोर्स को फायदा होता है और क्या होता है, प्लांट को नुकसान होता रहता है। दूसरा हमारा तरीके का है एमेंसलिज्म। देखो एमेंसलिज्म, एमेंसलिज्म क्या होता है, देखो एमेंसलिज्म में क्या होता है, एमेंसलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए। एमेंसलिज्म पार्टनर, वन पार्टनर, एक पार्टनर को क्या होता है, one partner get harm, harmful effect. एक पार्टनर को हार्मफुल इफेक्ट हो रहा है और सेकेंड पार्टनर जो होता है, second one neither get benefits nor loss, मतलब उसको एक, एक को नुकसान हो रहा है, दूसरे को ना फायदा हो रहा है ना नुकसान हो रहा है। इस रिलेशनशिप को क्या कहते हैं, एमेंसलिज्म। दो पार्टनर के बीच में ऐसा रिलेशन जहां एक को नुकसान हो रहा है, दूसरे को क्या हो रहा है, ना फायदा नुकसान हो रहा है, उसे कहते हैं एमेंसलिज्म। एमेंसलिज्म किसका एग्जाम्पल करना पड़ता है, नेगेटिव। जहां भी नुकसान आ जाए, जहां हार्मफुल होगा, नेगेटिव इंटरेक्शंस का एग्जाम्पल है, नेगेटिव इंटरेक्शन एग्जाम्पल है ये। ये बात आपको समझ में। इसका एग्जाम्पल कौन होगा, एग्जाम्पल कौन मैंने आपको बताया, एलिलोपैथिक, एलिलोपैथिक इंटरेक्शन, इंटरेक्शंस, एलोपैथिक इंटरेक्शंस याद रखना, जैसे पार्थेनियम, पार्थेनियम वीड, आप देखोगे पार्थेनियम वीड एलोपैथिक इंटरेक्शंस करता है। कभी-कभी कुछ प्लांट क्या करते हैं, कुछ प्लांट क्या करते हैं, कुछ केमिकल सिक्रेट करते हैं, वो केमिकल सिक्रेट करते हैं जिससे बगल वाले प्लांट को क्या होता है, नुकसान होने लगता है। लेकिन इस केमिकल को सिक्रेट करने से इस प्लांट को कोई फायदा नहीं हो रहा है, कोई फायदा नहीं हो रहा है, इसे कहते हैं एलिलोपैथिक इंटरेक्शन। ये क्या है, एक एमेंसेलिज्म का एग्जाम्पल हो गया, एमेंसेलिज्म का एग्जाम्पल हो गया। देखो, is a type of relationship that exist where one species is the inhibited और completely obliterated and other is a unaffected, दूसरे पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। एग्जाम्पल क्या है, एलिलोपैथिक इंटरेक्शन। तो आपके एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट हो गया, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, वेरी मच इंपॉर्टेंट, एलिलोपैथिक पैथिक इंटरेक्शंस। ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट आपको हो गया, बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। समझ में आ रहा है सबको, समझ में आ रहा है? एक बार मेरे को रिस्पांस करिए। चलो देखो, तो देखो आप यहाँ पे दिया गया एमेंसेलिज्म क्या होता है, देखो लिखा गया it is a type of interaction in which one organism is harm another organism is unaffected होता है। देखो tree drops their structures regardless of the weather, not they harm other plant and others. देखो कुछ कुछ एग्जाम्पल दिया गया है, अगर मैं आपको इसका एग्जाम्पल दे रहा हूँ, animal crosses tramples grass by their foot, antibiosis, some microbes secrete the chemicals which kill or inhibit growth of the other microbes, such chemicals substance are called as the antibiotics. Penicillin, जैसे पेनिसिलिन, पेनिसिलिन क्या करता है, कुछ एंटीबायोटिक सिक्रेट करता रहता है और उससे क्या होता है, दूसरे माइक्रोब की डेथ हो जाती रहती है। ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, एमेंसेलिज्म के एग्जाम्पल है। ये सब याद कर लेना, याद कर लेना। इसी में एक एग्जाम्पल मैंने आपको क्या बताया, एलिलोपैथिक इंट्रैक्शन, इंट्रैक्शन याद करिए रहिएगा। पार्थेनियम ये इंपॉर्टेंट है, पार्थेनियम वीड। जैसे कुछ मैं एग्जाम्पल और एलोपैथी का एग्जाम्पल दे रहा हूं, जैसे आपको देखोगे क्लोरेला, क्लोरेला सिक्रीट करता क्या है, एक टॉक्सिक सब्सटेंस, क्या सिक्रीट करता है, एक टॉक्सिन सिक्रीट करता है, क्लोरेलिन।
टॉक्सिक सब्सटेंस सिक्रेट करता है, टॉक्सिक, टॉक्सिक सब्सटेंस करता है वो अदर एल्गल। देखो जैसे दिया है ना, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्लोरेला एल्गा क्या है, एल्गा क्लोरेलिन टॉक्सिन सिक्रेट करता है, एक टॉक्सिन सिक्रेट करता है, क्लोरिन टॉक्सिन सिक्रेट करता है, इनहिबिट करता है अदर एल्गा को, दूसरे एल्गा को अदर। तो ये क्या एग्जाम्पल हो गया, ये क्या हुआ, इनहिबिट कर दिया, ये क्या हुआ, जीरो है और इसको क्या हुआ, माइनस हो गया। तो ये किसका एग्जाम्पल हुआ, एमनसेलिज्म का, एमनसेलिज्म का एग्जाम्पल होता है। क्लोरेला टॉक्सिन सिक्रेट करता है क्लोरेलिन, और क्या करता है, सिक्रेट कर देता है, कुछ दूसरा बगल में एल्गा इनहिबिट हो जाता है, इससे क्लोरेला को कोई फायदा नहीं हुआ, लेकिन दूसरे क्या हुआ, एल्गी को इनहिबिट हो गया। ये एग्जाम में आपसे पूछ लेगा ये किसका एग्जाम्पल है, दिस इज द एग्जाम्पल आप किसका एग्जाम्पल है, एल एमनसेलिज्म का एग्जाम्पल है, एमनसेलिज्म का एग्जाम्पल है। ये किसका एग्जाम्पल है, एलिलोपैथिक, एलिलोपैथिक का एग्जाम्पल है, एलोपैथिक एग्जाम्पल है। तो ये सब आपको रिमेम्बर कर लेना है। ऐसे ही माइक्रोसिस्टिक, माइक्रोसिस्टिस एक क्या होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी होती है, ये भी एक टॉक्सिक सब्सटेंस करती है, hydroxylamine which kill the fish, cattle, drink the water. जैसे एक और आपका एग्जाम्पल होता है माइक्रोसिस्टिस, माइक्रोसिस्टिस, माइक्रोसिस्टिस एक क्या होता है, एक एल्गा है, एक क्या है, ब्लू ग्रीन एल्गी है, ब्लू ग्रीन एल्गी है जो सिक्रीट करती है, सिक्रीट करती है, सिक्रीट करती है टॉक्सिन, हाइड्रा लिखा है hydroxy, hydroxy, hydroxy amine, hydroxy amine toxin secrete करता है और किल किसे कर देता है, किल कर देता है, किल किसको कर देता है, फिश को, फिश ऑफ वाटर, वाटर के फिश को किल कर देता रहता है। इस तरह से देखोगे कि माइक्रोसिस्टिस क्या है, ब्लू ग्रीन, ये भी एग्जाम्पल आपसे एग्जाम में पूछ लेगा, माइक्रोसिस्टिस किसका एग्जाम्पल है, तो ये याद रख लेना एमनसेलिज्म को, एमनसेलिज्म का ये सब भी एग्जाम्पल है। यही सब तो एग्जाम में पूछ लेता है, नया कोई क्वेश्चन डाल देता है, अगर कोई नया पेपर बनता है उसमें क्या करता है, ऐसा एग्जाम्पल डालेगा जो आप जानते ही नहीं रहोगे, आप रटे रहोगे पार्थेनियम, क्वेश्चन पूछ लेगा क्लोरेला का और पूछेगा बताओ एक टॉक्सिन सिक्रेट करता है क्लोरेलिन और से दूसरे एल्गा इनहिबिट कर जा रहे हैं, किसका एग्जाम्पल है, एलोपैथी का है कि नहीं ये बताओ, ये एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल है कि नहीं, तो ये आपको बताना पड़ेगा। ये एग्जाम्पल रट लेना आपको है, ठीक ना। जैसे मैंने आपको बताया ना, पेनिसिलिन एक फंजाई है, पेनिसिलिन, पेनिसिलिन क्या करता है, पेनिसिलिन, देखो कुछ फंजाई क्या करता है, पेनिसिलिन को सिक्रेट करता है, एंटीबायोटिक सिक्रेट करता है, दूसरे माइक्रोब इनहिबिट कर जाते हैं। आपको था ना पेनिसिलियम नोटेटम फंजाई से पेनिसिलिन सिक्रेट हुआ और पता चला कि बैक्टीरिया की डेथ हो गई, तो क्या होगा, फंजाई को कोई फायदा हो गया? कोई फायदा नहीं हो गया। ये भी एग्जाम्पल है, ये भी एग्जाम्पल एमेंसलिज्म एलोपैथिक का है, याद कर लीजिएगा, ये भी याद कर लीजिएगा, पेनिसिलियम नोटेटम, पेनिसिलियम नोटेटम, ठीक ना, ये भी आपको याद कर लेना, ये सब एग्जाम में याद है। सबको समझ में आ रहा है? मेरे को रिस्पांस करिए एक बार। अंशुमान जी, शिखा जी, निकिता जी, रंजना, जो भी लोग जुड़े हैं सभी लोग मेरे को रिस्पांस करिए। समझ में आ रहा है ना? समझ में आ रहा है कि नहीं? माइक्रोसिस्टिस याद कर लीजिएगा, क्लोरेला याद कर लीजिएगा, क्लोरेला की क्या सिक्रेट करता है, पेनिसिलियम नोटेटम फंजाई को सिक्रेट करते हैं, ये सब के सब एलोपैथिक इंटरेक्शन के एग्जाम्पल होंगे। और कौन एग्जाम्पल मैंने बताया? पार्थेनियम, पार्थेनियम, पार्थेनियम वीड क्या करता है, ये भी सिक्रीट करता है, सिक्रीट करता है टॉक्सिक कंपाउंड। टॉक्सिक कंपाउंड क्या करता है, पार्थेनिन, पार्थेनिन। ये पार्थेनियम क्या है, एक वीड है, एक वीड है, एक पार्थेनियम क्या है, एक वीड है जो सिक्रीट करता है parthenin, parthenin compound, chemical compound secrete करता है, टॉक्सिक कंपाउंड जो दूसरे वीड की ग्रोथ, प्लांटों की ग्रोथ को रोक देता है। तो आपको पार्थेनियम भी पूछ लेता है, पार्थेनियम। तो आपको क्लोरेला हुआ, पेनिसिलिन हो गया, माइक्रोसिस्टिस हो गया, पार्थेनियम हो गया, these are the example of the amensalism. ये भी आपको रिमेंबर कर लेना है, कर लेना है। देखो अब थोड़ी सी देख लो, ये देखो एलोपैथिक का मतलब क्या आता है, व्हाट इज द एलोपैथिक। कभी आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। मीनिंग एंड डेफिनेशंस क्या करता है, what is the allopathic interactions. Allopathic coin किसने, हैंस मोलिस्क, इन्होंने पहली बार 1937 में इस टर्म को यूज किया था। देखिए लिखा है ग्रीक वर्ड्स यूज किया था, ग्रीक वर्ड से बना है एलिलो पैथोस। लिटरली मीनिंग क्या होती है, म्यूचुअल सफरिंग। एलोपैथिक का डेफिनेशंस क्या है, allopathic as any direct और indirect positive और negative effects of one plant on the another plants through the release of chemicals into the environments. कुछ ऐसे केमिकल्स जो एक प्लांट के द्वारा सिक्रीट किए जाते हैं, उस प्लांट के द्वारा सिक्रीट किए जाते हैं और दूसरे प्लांट को इफेक्ट करते रहते हैं, इसे कहते हैं एलोपैथिक फिनोमेना, एलोपैथिक फिनोमेना, ठीक ना। ये बात क्या सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा, ये बात आपको ध्यान रखना है, एलोपैथिक का मतलब। आप देखो अब देखो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस क्या आता है, देखो पार्थेनियम पे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है, पार्थेनियम पे डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है, याद कर लेना। कुछ क्वेश्चन बता दे रहा हूँ, कई बार आपके एग्जाम में आया हुआ है, कई बार पार्थेनियम। पार्थेनियम क्या है? एक वीड है, एक वीड है, वीड है। और ये क्या शो करता है? मैंने कहा ना एलिलोपैथिक, एलिलोपैथिक इंट्रैक्शन शो करता है, इंट्रैक्शन शो करता रहता है, एलोपैथिक इंट्रैक्शन। एग्जाम्पल किसका है? एमनसेलिज्म का, एमनसेलिज्म का इसको करता है, जहाँ पे एक क्या होता है माइनस होता है, दूसरा जीरो रहता है। ये क्वेश्चन डायरेक्ट बोल रहा हूँ। पार्थेनियम कहाँ से एक फ्लावरिंग प्लांट है और किस फैमिली का है? एस्टेरेसी फैमिली, याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, ये डायरेक्ट पूछ लेता है, डायरेक्ट पूछ लेता है। एस्टेरेसी फैमिली का मेंबर है, एस्टेरेसी फैमिली का मेंबर है, ये याद कर लो, कभी-कभी यही डायरेक्ट पूछ लेगा, ये वीड किसका मेंबर है। इसके बाद ये देखो, इसके कॉमन नेम कई बार पूछ लेता है, ये नेटिव। और एक बात और ध्यान रखिए, हमारे इंडिया में पार्थेनियम आज वीड के रूप में आया था, ये क्या हुआ वीड के रूप में, वीड के साथ चला आया, लेकिन कहते हैं ये नेटिव किस देश का प्लांट है, ये बहुत पूछता रहता है। अमेरिका, अमेरिका, ये अमेरिकन, अमेरिकन नेटिव प्लांट है, ये भी क्वेश्चन पूछ लेता है। अमेरिकन नेटिव प्लांट जो होता है, ये होता है अमेरिकन नेटिव प्लांट क्या है? पार्थेनियम हिस्टेरोफोरस, ये आपका है। कहते हैं कॉमन नेम इसको कहते हैं सेंटा मारिया, ये याद रखो। इसका नाम है white top weed, famine weed. India के रूप में इसको क्या कहते हैं? इंडिया के अंदर इसको क्या कहते हैं? इन इंडिया, कई बार तो पूछता है एग्जाम में है, इसको इंडिया में क्या कहते हैं? देखो कैरेट ग्रास, इसे कैरेट ग्रास कहते हैं इंडिया में, इसको कहते हैं कैरेट ग्रास कहते हैं, कांग्रेस ग्रास कहते हैं, कई बार पूछा है कांग्रेस ग्रास, कांग्रेस ग्रास भी इसको कहते हैं, कांग्रेस ग्रास, ये भी याद कर लो। गाजर घास भी इसको कहते हैं, इन्वेसिव स्पीसीज भी कहते हैं, बाहर से आया हुआ है, ऐसी स्पीसीज जो बाहर से इंट्रोड्यूस होती है उसे कहते हैं इन्वेसिव स्पीसीज। एस्ट्रेसी फैमिली का मेंबर है, अमेरिका का नेटिव प्लांट है, एलोपैथिक इंट्रैक्शन शो करता है, जो केमिकल सिक्रीट करता है, एलोपैथिक में टॉक्सिक कंपाउंड सिक्रीट करता है, टॉक्सिक कंपाउंड, टॉक्सिक कंपाउंड, उसका नाम क्या है? पार्थेनिन, Parthenin, parthenin toxic compound secrete करता रहता है। चलो देखो ये टॉक्सिक कंपाउंड कौन सीक्रेट करता है, याद रखो, यही याद कर लो, parthenin, parthenin toxic compound secrete करता है। Contact with the plant causes dermatitis, plant के साथ डर्मेटाइटिस डिजीज करता है। ह्यूमन बीइंग के साथ क्या रेस्पिरेटरी मालफॉर्मेशंस करता रहता है, और कैटल के अंदर डर्मेटाइटिस डिजीज करता है, जिसके पास में भी आएगा डिजीज कॉज करने लगता है। देखो ये देखो पार्थेनियम वीड है, ये पार्थेनियम वीड आपका है, ये पार्थेनियम वीड है, पार्थेनियम वीड है। देखो स्प्रेड कैसे करता है, स्प्रेड कहाँ कहाँ से स्प्रेड कर सकता है, machinery, vehicles, grain seed, livestock, है, किसी के द्वारा ये क्या कर सकता है, इसमें ट्रांसमिशन इसका हो सकता है, ट्रांसमिशन हो सकता है, इसका ट्रांसमिशन किसी के द्वारा हो सकता है। मैंने कहा ना ये क्या करता है, ट्रांसमिट हो सकता है, और ये क्या करता है, जर्मिनेट करता है। देखो यहाँ जर्मिनेशन इसका हो रहा है, यहाँ क्या कर रहा है, low light growth, mature plant क्या करता है, throughout the year, low light limit growth throughout the years, but peak in the at the rain, rain के टाइम में बहुत तेजी से ग्रो करता रहता है। और क्या करता रहता है, ये पूरी इसकी लाइफ साइकिल है, ये कैसे ग्रो करता है, कैसे ट्रांसमिट करता है पार्थेनियम, इसके बारे में आपको बताऊं। पार्थेनियम क्या करता है, केमिकल सिक्रेट करता है, टॉक्सिन, और वो टॉक्सिन क्या करता है, बगल वाले प्लांट को इनहिबिट कर देता है, ठीक ना। तो ये क्या है, एलोपैथी का इंट्रैक्शंस का एग्जाम्पल आपका है। देखो ये देखो ये भी क्या है, एलिलोपैथिक का इंट्रैक्शन है, एलोपैथिक इंट्रैक्शन, पैथिक इंट्रैक्शन है। ये भी क्या है, एलिलोपैथिक इंट्रैक्शन है। देखो ये क्या कर रहा है प्लांट, कुछ केमिकल सिक्रीट कर रहा है, केमिकल सिक्रीट कर रहा है, और इसका क्या हो रहा है, इनहिबिशन हो जा रहा है, इनहिबिशन हो रहा है, और इसको क्या हो रहा है, माइनस इफेक्ट हो जा रहा है, और इसको क्या है, कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। ये भी क्या है, एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल है, ठीक ना। याद रहेगा, याद रहेगा आप लोग को। इस तरह से आपने देखा कि एलोपैथिक इंट्रैक्शंस क्या होता है, ये मैंने आपको बता दिया। पार्थेनियम वीड क्या है, कहाँ का नेटिव प्लांट है, अमेरिका का, किस फैमिली का मेंबर है ये बता दिया, और कौन सा केमिकल सिक्रेट करता है ये बता दिया। ये सब आपको जानना है। पार्थेनियम किस फैमिली का मेंबर है, अस्ट्रेसी फैमिली का है, इसका नाम, इसको इन्वेसिव स्पीसीज कहते हैं। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहते हैं, ये सारे क्वेश्चन देखो, ये सारे एमेंसलिज्म का एग्जाम्पल हो गया, हर्बीवोरी का हो गया, पैरासाइट प्रेडेटर का हो गया, प्रेडेशंस क्या हो गया, ये सारे मैंने आपको बता दिया। पैरासिटॉइड क्या होता है, इसके बाद सारे एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया। देखो देखो ये मैंने आपको बता दिया आपको। अब हमारे पास अगला जो होता है, देखो देखो ये था निगेटिव इंटरेक्शंस के बारे में। अब एक बच्चा हमारे पास है कंपटीशन, कंपटीशंस बचा हुआ है। कंपटीशन में क्या होता है, दोनों को नुकसान होता है, दोनों को नुकसान होता है। जहां दोनों को नुकसान हो क्या है, कंपटीशन। जैसे टाइगर टाइगर लड़ाई कर ले, टाइगर टाइगर लड़ाई कर ले तो क्या हो गया, दोनों को, दो ह्यूमन लड़ाई कर ले तो दोनों को नुकसान होगा। तो ये क्या है, कंपटीशन है। अगला हमारे पास क्या आता है, कंपटीशंस। तो अगले लेक्चर में हम लोग चर्चा करेंगे कंपटीशंस क्या है, डायरेक्ट कंपटीशन क्या होता है, इनडायरेक्ट क्या होता है, इंटरफेरेंस क्या होता है, एक्सप्लॉयटेशन कंपटीशंस क्या होता है। कुछ क्वेश्चन यहाँ से आता है लगातार, करेक्टर डिस्प्लेसमेंट कैसे जुड़ा हुआ है, गॉस प्रिंसिपल कैसे जुड़ा हुआ है यहाँ से है, इसके द्वारा कुछ सिंबल का भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता रहता है। तो अगला हम लोग बात करेंगे, आगे हम लोग चर्चा करेंगे कंपटीशंस के बारे में, चर्चा करेंगे हम लोग कंपटीशंस के बारे में चर्चा करेंगे। ये बात हमारी हो गई, पैरासाइट प्रेडेशंस के बारे में बात हो गई, एलोपैथिक कंपटीशंस। कंपटीशंस में क्या होता है, कंपटीशंस देखो कंपटीशंस में क्या होता है, दो पार्टनर के बीच में दोनों को क्या होता है, फर्स्ट पार्टनर और सेकेंड पार्टनर, सेकेंड पार्टनर दोनों को क्या होता है, फर्स्ट इसको भी नुकसान होता है और इसको भी नुकसान होता है। कंपटीशन क्या होता है, म्यूचुअल, देखो लिखा है mutual of limited resources by populations by two और मोर स्पीसीज। अगर देखो कंपटीशन दो लोगों के बीच में होगा तो क्या होगा, माइनस माइनस रिलेशन होगा, दो बीच के बीच में लड़ाई होगी तो माइनस माइनस होगा। ये क्या हो सकता है, इंटर स्पेसिफिक हो सकता है, और ये क्या हो सकता है, इंट्रा स्पेसिफिक हो सकता है। इंटर स्पेसिफिक का मतलब बिटवीन टू स्पीसीज, जब दो, दो डिफरेंट बिटवीन टू स्पीसीज के बीच में होता है, दो स्पीसीज के बीच में कंपटीशन हो तो इंटर स्पेसिफिक होता है, between two species. Intra specific क्या होता है, member of, member of same species, एक ही सेम स्पीसीज, एक ही स्पीसीज के पॉपुलेशन में अगर कंपटीशन हो रहा है, अगर आप अपने में लड़ाई कर रहे हैं, ह्यूमन ह्यूमन लड़ाई कर रहा है, इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशन हो गया। ये क्या हो गया, human to human, human to human. अगर हम आपस में लड़ाई कर रहे हैं तो हम क्या एग्जाम्पल हो गया, इंट्रा स्पेसिफिक का हो गया, इंट्रा स्पेसिफिक हो गया। हम लोग आपस में, अभी हम लोग डॉग से लड़ाई करें, कैट से लड़ाई करें, एलिफेंट से लड़ाई करें, टाइगर से लड़ाई करें, तो ये क्या हो गया, ह्यूमन और टाइगर, टाइगर के बीच में अगर टाइगर के बीच में लड़ाई हो गया तो ये क्या हो गया? इंटर हो गया। ये क्या हो गया? इंट्रा हो गया। ये क्या हो गया? इंट्रा हो गया। तो समझ में आ गया होगा इंटर और इंट्रा स्पेसिफिक कंपटीशंस क्या होता है, ठीक ना। देखो ये क्या है, देखो दो लोग आपस में लड़ाई कर रहे हैं, दो एक ही स्पीसीज के लड़ाई कर रहे हैं, ये किसका एग्जाम्पल हो गया? Intra specific, specific, same species member, members. ये क्या है? डिफरेंट स्पीसीज, डिफरेंट स्पीसीज। ये क्या हो गया? इंटर स्पेसिफिक हो गया। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगला होता है एक्सप्लॉयटेशंस। एक्सप्लॉयटेशन या ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से CSIR में क्वेश्चन आता है। एक लेक्चर मेरा अगला लेक्चर पार्ट थ्री जो होगा वो केवल कंपटीशंस पे होगा, जिसमें मैं बहुत डिटेल से बात करूंगा। कंपटीशन कितने तरह से हो सकता है, करेक्टर डिस्प्लेसमेंट को कैसे प्रभावित करता है, इसके सिंबल्स क्या होते हैं, और कई सारे एग्जाम्पल आपके एग्जाम में डायरेक्ट आ जाते हैं, तो उनको भी PGT TGT में क्वेश्चन पूछ लेता है, लोटका वोल्टेरा मॉडल से जोड़ देता है, तो क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है पैरामीशियम का, तो सारा क्वेश्चन मैं अगले लेक्चर पे चर्चा करूंगा। फिलहाल क्या होता है इनडायरेक्ट कंपटीशन। एक्सप्लॉयटेशंस का मतलब क्या होता है? एक्सप्लॉयटेशंस का मतलब होता है, एक्सप्लॉयटेशंस का मतलब होता है इनडायरेक्ट कंपटीशन। इनडायरेक्ट कंपटीशन मतलब, इनडायरेक्ट कंपटीशन का मतलब क्या होता है? देखो ये एक तो तरीका है किसी से हम डायरेक्ट जाकर लड़ाई कर ले, एक ह्यूमन व्यक्ति दूसरे से लड़ाई कर ले, ये डायरेक्ट कंपटीशन हो गया। आप डायरेक्ट फाइटिंग, यहाँ क्या है? डायरेक्ट फाइटिंग है, डायरेक्ट फाइटिंग, फाइटिंग करने लगा। यहाँ क्या है? No direct fighting, no direct fighting, no direct आपस में लड़ाई करना शुरू कर दिया। इसका मतलब जैसे एक एग्जाम्पल समझो, किसी पड़ोसी से आप डायरेक्ट लड़ाई नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसको मेंटली डिस्टर्ब कर रहे हैं, हाँ, उसकी कुछ चीजें चुरा ले रहे हैं। जैसे मैंने कहा दो लोग हैं, दोनों लोग को भूख लगी है, भोजन के लिए लड़ाई नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट लड़ाई आपस में नहीं कर रहे हैं, भोजन रखा है, एक ने भोजन को चुरा के खा लिया, दूसरे वाले को नुकसान हो गया कि नहीं, उसको भोजन नहीं मिलेगा, मर जाएगा, दूसरे का डायरेक्टली नुकसान हो गया। तो एक्सप्लॉयटेशन या इनडायरेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, दो स्पीसीज आपस में लड़ाई नहीं करती हैं, डायरेक्ट अपने फाइटिंग नहीं करती हैं, वो क्या करती हैं, इनडायरेक्ट नुकसान करते हैं। जैसे आज भारत पाकिस्तान में डायरेक्ट लड़ाई नहीं होगी, डायरेक्ट लड़ाई होगी तो भारत से पाकिस्तान का क्या हाल होगा आप सभी जानते हो। लेकिन कोल्ड वार करता है, टेररिस्ट को भेज करके भारत को मेंटली डिस्टर्ब कर रहा है, तो ये क्या है, एक्सप्लॉयटेशन है, एक तरह से भारत को डिस्टर्ब करना है, that is the exploitation है। इंटरफेरेंस या डायरेक्ट कंपटीशन, जब कभी-कभी भारत पाकिस्तान में डायरेक्ट लड़ाई आती है तो उसे कहते हैं डायरेक्ट कंपटीशन। दो स्पीसीज आपस में फाइटिंग करने लगे, दो टाइगर आपस में फाइटिंग करने लगे, तो ये क्या हो गया? डायरेक्ट कंपटीशन हो गया। अगले लेक्चर पे हम लोग डिटेल से चर्चा करेंगे कंपटीशंस के बारे में, बहुत सारी मैं बातें बताऊंगा जो पार्ट थ्री होगा। आज के लेक्चर में हमको इतनी ही बातें बतानी थी। सबको समझ में आया कि नहीं? जस्ट इन्फॉर्म मी, सभी लोग मेरे को बताइए, सबको समझ में आया कि नहीं? सबको समझ में आया कि नहीं ये बात? सभी हमको बताइए। निकिता जी, मनीष जी, अंशुमान जी, जितने लोग, रंजना जी, सबको समझ में आया? बताओ, लेक्चर समझ में आया? कोई प्रॉब्लम, कोई क्वेश्चन किसी को, कोई को क्वेश्चन किसी को पूछना हो तो बताइए। आप लोग को सारे एग्जाम्पल को रिमेंबर कर लेना है। जो लोग भी इस लेक्चर को देखें, जब भी देखें तो एग्जाम्पल पे जरूर ध्यान दें, सिंबल पे जरूर ध्यान दें। चलो देखो, एक चीज हमको और बताना आप लोग को है, एक चीज और बतानी है। देखो एक क्वेश्चन तो ये डायरेक्ट आता है, इसको बताना ही है। देखो एक मिनट, इस एग्जाम्पल को भी देख लो आप लोग, एक एग्जाम्पल आपको जान लेना है। देखो ये भी जान लो आप लोग। आगे हम बहुत सारी बात करेंगे, कैसे कंपटीशंस के रिजल्ट्स क्या हैं, क्या क्या होता है। आपके सामने देखिए क्वेश्चंस क्या आता रहता है। देखिए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का है, सभी लोग देखो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम का है, very much important, very much. देखिए आप लोग देखिए कुछ चीजें इंपॉर्टेंट है। ये देखो न्यूट्रलिज्म का सिंबल क्या होता है? जीरो जीरो, कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। म्यूचुअलिज्म आपके एग्जाम में आता है, प्लस प्लस, याद रख लेना। कॉमनसेलिज्म में क्या होता है? एक को फायदा होता है, दूसरे को फायदा नुकसान नहीं होता है। प्रेडेशन में एक को बेनिफिट, दूसरे को नुकसान। हर्बीवोरी में एक को फायदा होता है, दूसरे को नुकसान। पैरासिटिज्म में क्या होता है? एक को बेनिफिट होता है, दूसरे को नुकसान होता है। एमेंसलिज्म में एक को कोई प्रभाव नहीं होता है, दूसरे को नुकसान होता है। कंपटीशन में क्या होता है? दूसरे को, दोनों को नुकसान होता है। एक क्वेश्चन डायरेक्ट आपके एग्जाम में आता रहता है, डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता रहता है, समझ आ रहा ना? इस तरह से एक क्वेश्चन देखो, ये वाला भी वही सारी चीजें हैं, इसको आप देख सकते हो। ये देखो, ये क्वेश्चन देखो, यहाँ पे क्या है, प्लस प्लस, ऐसे भी क्वेश्चन CSIR में आया हुआ है, CSIR में डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है, PGT में ये भी क्वेश्चन, TGT में, नीट में, ये सब जगह आ जाता है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सब जगह आ जाता रहता है। क्या देता है कि प्लस सिंबल, प्लस और इधर प्लस, ये क्या है? म्यूचुअलिज्म है। देखो ये माइनस दिया हुआ है और इधर क्या दिया है, एक माइनस हो दूसरा प्लस हो, दूसरा क्या हो, माइनस हो, तो ये प्रेडेशन का दिया है। जहां दोनों दोनों माइनस आ जाए वो क्या है, कंपटीशन का दिया दिया है। जहां एक को प्लस हो दूसरे को जीरो हो जाए कॉमनसेलिज्म, एक को माइनस हो जाए दूसरे को जीरो हो जाए एमेंसलिज्म, जहां दोनों जीरो जीरो हो जाए। ऐसा प्लाट करके ग्राफ क्वेश्चन आपसे पूछ लेता है, एक तरफ एक स्पीसीज करता है, दूसरी तरफ दूसरे स्पीसीज को करता रहता है। फिर देखो आगे कुछ क्वेश्चन CSIR में आए हुए हैं, ऐसे ही क्वेश्चन डायरेक्ट आए हुए हैं, ढूंढ लेना, ये दोनों क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं। ये क्वेश्चन ऐसे ही आया हुआ ग्राफ पे, इसको लगा लेना एक पेपर टैग CSIR वाले का, ये सब CSIR का क्वेश्चन है, PGT में आया हुआ क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते रहते हैं, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। अब हम लोग बात करेंगे आगे कैसे कुछ चीज़ें और बात करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप देखोगे बहुत सारी बातें आपको देखो, इस तरह से हमने बात कर लिया निगेटिव इंटरेक्शंस का। अगला जो टॉपिक होगा आपका कंपटीशन। कंपटीशन को बहुत सारा डिटेल बातें बताऊंगा अगले लेक्चर में, पार्ट थ्री में। आज का लेक्चर इतना ही है। Thanks to all of you, आपको फुली सबको समझ में आया होगा lecture. Thanks to all of you, okay, thank you.